Good afternoon, everyone, and welcome to this second lecture of complex analysis. Complex analysis के दूसरे लेक्चर में आपका स्वागत है। आफ्टरनून लेक्चर में वहीं से स्टार्ट किया जाएगा जहां मॉर्निंग लेक्चर में छोड़े थे। With respect to Z one, Z two will represent complex number. Fill in the blanks. Z two minus Z one. Z one पे आंख लगाकर अगर जेड टू को देखेंगे तो जेड वन से जेड टू क्या नजर आएगा? X two minus x one distance in direction of x and y two minus y one in direction of y, ahead और बैक जो भी हो वो प्लस माइनस अपने आप बता देगा। अर्थात it will represent complex number Z two minus Z one. अभी पुरानी बातें ही बोल रहे हैं, ठीक है ना, वहीं से पिकअप पकड़ेंगे।
कैमरा सेटअप किए सर अभी।
हाँ, अब ठीक लग रहा है, साउंड और पिक्चर अच्छी तरह से जा रही है।
हाँ सर। यस सर, सब सही है।
चलिए, वेरी गुड, वेरी गुड। मतलब फर्स्ट आपका जो समस्या था सब दूर हो गया।
हाँ सर।
एक आध हाफ कुछ ना कुछ चमत्कार हो ही जाता है।
हाँ सर, नए जगह हुआ ना, सेटअप करने में थोड़ा भैया लगा।
This is P and this is Q.
Sir ये फर्स्ट स्लाइड है।
हाँ, फर्स्ट स्लाइड है, वो भी जो है जो करके गए थे वही बना रहे हैं। OP vector, OQ vector, PQ vector. Vector की दुनिया में आप ऐसे भी जानते हैं कि OP vector plus PQ vector is, आपको तो इतना अच्छा अच्छा टच मिलेगा कि टेंशन ही नहीं होगा कि इधर से सोचे कि उधर से सोचे। Okay, this is representing Z one, this is representing Z two and this will be automatically Z two minus Z one. अब इन दोनों का जोड़ होना तो है जेड टू, तो जेड वन में क्या जोड़े कि जेड टू, जेड वन में क्या जोड़े कि जेड टू हो जाए, बोलिए। Z two minus Z one. A में क्या जोड़ने पर बी बनेगा, बी माइनस ए। तो बच्चा वाला ही सवाल ना है, ठीक है ना, कोई दिक्कत। और ये distance modulus of Z one, ये डिस्टेंस मॉडुलस ऑफ जेड टू, तो ये डिस्टेंस अगला हेडिंग यही देने जा रहे हैं कि distance between z one and z two is z two minus z one का मॉड, ओके, या z one minus z two का मॉड, क्योंकि माइनस वन का मॉड क्या होगा, वन। देख लीजिए पहले आराम से पिक्चर, पुराना ही पिक्चर है लेकिन एक तीर से दो निशाना। कॉम्प्लेक्स नंबर का रिप्रेजेंटेशन तो हो गया, अब डिस्टेंस भी निकल गया। मैं हूँ, मैं ये बिंदु है जेड वन, ये बिंदु है जेड टू, एक तरह से दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ठीक है ना। इसी आधार पे ना आप कभी टू डी में प्रूफ किए होंगे this is x one y one, this is x two y two, then distance between x one y one and x two y two is under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ओके, तब उसी का नाम कभी आप पी क्यू लिखते थे और आराम से लिखते होंगे अंडर रूट। अब इसको देखकर कॉम्प्लेक्स नंबर कौन उछल गया, Z two minus Z one उछल गया कि अरे ये तो मेरा रियल पार्ट है, ये तो मेरा इमेजिनरी पार्ट है। तो अब सीधे लिखो ना भाई कि this is Z two minus Z one का मॉड। हर एंगल से अपने आप को जगाइए कि आप क्या पढ़ रहे हैं, उसका पूरा एहसास हो। वही आपका टू डी का वेक्टर है, ठीक है ना, टू डायमेंशनल ज्योमेट्री का पॉइंट्स है, जिसको यहाँ क्या बोल रहे हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर। कोई ट्रबल देख लीजिए, एकदम पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन टनाटन हो, यानी फिर पिक्चर बनाइए और पिक्चर के साथ ही लिखिए distance between z1 and z2, ठीक है ना, is equal to z2 minus z1 का मॉडुलस। टू डी भी कितना खुश है, सपोर्ट किया कि नहीं किया आपका? Z2 minus z1 का real part x2 minus x1, imaginary part y2 minus y1। देख लीजिए कोई दिक्कत, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर की असली पहचान उसका एम्पलीट्यूड और मॉडुलस। अगर हम बोल दें कि आप एक ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर मुझे डिपिक्ट करके दिखाइए जिसका मॉडुलस फाइव है और जिसका एम्पलीट्यूड पाई बाई सिक्स है, तो शायद आप कितना खुश होकर, ऐसे रफ बात कर रहे हैं, Along x axis you will take value 5, और इसको कहेंगे कि आप रोटेट होकर पाई बाय सिक्स एंगल से जहाँ पहुँचेंगे, ठीक है ना, रोटेट होकर 5 लेंथ का मार्कर उठाए, पाई बाय सिक्स एंगल से रोटेट कर दिए। And this point will represent complex number 5 into e to the power iota pi by six, ठीक है ना। एकदम बच्चा जैसा हरकत, जगह था नहीं उधर तो भरा हुआ है, कोई लिख रहे हैं, लिख लें पहले पूरी तरह से। वेक्टर का टच, टू डी का टच, सब टच मेंटेन्ड है, बड़ा मजा आएगा, ठीक है ना। देखिए तब ना क्वेश्चन पूछने में अच्छा लगेगा। पहले पूरा बेस बना लीजिए, छोटी छोटी बात अच्छा अच्छा बोल लीजिए। इसको मिटा दें, डिस्टेंस हो गया मुट्ठी में। इन्हीं का माइक ऑन है, नाम बता दीजिएगा। यही लगता है लाइन बना हुआ है, इसके ऊपर फिलहाल नहीं लिखना है। लिख लिए। फिर एक पिक्चर, बिना पिक्चर का कोई बात नहीं, हेडिंग के पहले पिक्चर, ठीक है। दिस पॉइंट पी, अब तो पी से दोस्ती हो गया होगा, is representing complex number Z. Then this is modulus of Z और आर। ओ, कोई शब्द में तकलीफ हो, and this angle is theta. And what is your Z? ये भी लिख देते हैं भाई M. This is R into e to the power iota theta, ठीक है ना। अच्छा, ओप्पो ओ क्यू जी का ऑन है, अब तो ऑफ हो गया लग रहा है माइक। हम्म, अब तो ऑन कर लिया, ठीक है ना। लिख लिए। रोटेशन नाम सुने हैं कभी?
If we rotate our complex number z by an angle alpha in anti-clockwise direction, counter-clockwise direction, ऐसे रोटेट करने जा रहे हैं, ठीक है ना। ये है आपका पॉइंट ऑफ रोटेशन, इसके अबाउट रोटेशन चल रहा है। अगर छोड़ भी दे कि किसके अबाउट कर रहे हैं तो वो ओरिजिन होगा, ये नहीं कि अपने मन से कुछ दिमाग में लगा रहे हैं कि इसके अबाउट हम घूम जाते हैं, नो। तो दे ही दिया कि इसके अबाउट घूमिए तब तो बात अलग है। तो अगर आप रोटेट करेंगे, ठीक है ना, आप मार्कर जो ऐसे है उसको आप इसके अबाउट, जो इसका पाइवट है, ठीक है ना, उसके अबाउट अगर घुमाएँगे तो क्या इसका लेंथ बदलेगा? बोलिए, नहीं ना, बदलेगा क्या? इसका एम्पलीट्यूड। तो अगर रोटेट करवाने के बाद पी क्यू बन गया, क्या बन गया? क्यू। Then O Q का लेंथ वही का वही आर, यानी क्यू जिस कॉम्प्लेक्स नंबर को डिपिक्ट कर रहा है उसका modulus maintain, but its amplitude will become theta plus alpha, अगर वो अल्फा एंगल से एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट किया है तो। अगर वो क्लॉकवाइज में रोटेट करेगा तो वही चीज माइनस हो जाएगा, और इधर आएगा तो एम्पलीट्यूड थीटा माइनस अल्फा हो जाएगा। तो सिंपली अल्फा को माइनस अल्फा से रिप्लेस कर देंगे, anti clockwise will become clockwise. पहले तो साफ सुथरा पिक्चर हो जाए, उससे बातें हो गई तो फिर कुछ लिखने में अच्छा लगेगा। ओके, देख रहे हैं ना, इंग्लिश लिखे अभी तक नहीं लिखे हैं क्योंकि पहले समझा ले तब लिखने में मजा आएगा। लिखते लिखते तो मुझे रिवीजन करना है। ठीक, so now put your heading as rotation, यहां तक कट नहीं रहा है ना, of any complex number z about origin. Questions का आप कोई चिंता मत कीजिएगा, और ब्रैकेट में ओरिजिन लिख दे रहा है, ठीक है ना, बल्कि ब्रैकेट में अबाउट से ही लिखना शुरू कर दे तो और अच्छा है। आप ब्रैकेट नहीं दीजिएगा तो भी वही मीनिंग है। ब्रैकेट क्यों लगा दिए पता है? क्योंकि अगर केवल कहा कि रोटेट this और रोटेशन के बाद मैं क्या बनूंगा, अबाउट नहीं दिया तो ऐसा नहीं कि अपना सर फोड़ लिए, ये क्या हो गया भाई, अबाउट ओरिजिन तो हमसे हमको पढ़ाया था, बाकी जगह का तो बताया नहीं, वहां कुछ लिखा है नहीं। So by default it is rotation about origin, ठीक है ना। कोई बोला मैं इतना दूर हूं और ये नहीं बोला कि किससे इतना दूर हूं, तो कहां से, स्टार्टिंग पॉइंट से उतना दूर है। ओके, मैं दौड़ते दौड़ते पाँच किलोमीटर चला गया। कहाँ से पाँच किलोमीटर चला गया? अपने घर से ना, और जहाँ से दौड़ना शुरू किया था। ठीक है, ये नहीं कि अगर ऑफिस से जो है उसका बेस है और वहाँ से पाँच किलोमीटर दौड़ गया तो घर से मत गिरने लगिएगा। तो बाय डिफॉल्ट ओरिजिन क्या होगा? Starting point zero zero. Make it simple. अब इसके बाद रोटेशन के बाद ये क्यू अगर कॉम्प्लेक्स नंबर Z1 को इंडिकेट करता है, then what is modulus of Z1? R. And what is amplitude of Z1? देखिए तो चुपके चुपके पूछ रहे हैं और लिखते भी जा रहे हैं Z1 की मान। मॉडुलस वही रह जाएगा, amplitude will become theta plus alpha. Are you confident? ठीक है ना? अभी एंटी क्लॉकवाइज नहीं लिखे हैं, लिखेंगे नंबर वन नंबर टू करके। ओके, एंड ई का पावर ए प्लस बी क्या होता है बोलिए? E to the power a into, बस using that it is r into this into e to the power iota alpha, and this is z e to the power iota alpha. Finished, हो गया। कोई दिक्कत? कितना आराम से लिखे। पहले डेरिवेशन, पहले पिक्चर, और इंग्लिश लिखते लिखते रिवीजन क्या किए हैं उसका पता अच्छी तरह से चले। तो पिक्टोरियली मामला साफ हो गया। पिक्चर एंटी क्लॉकवाइज दिखा रहा है, क्लॉकवाइज होगा तो मैं सीधे अल्फा को माइनस अल्फा से रिप्लेस कर दूँगा, क्योंकि बोर्ड पे जितना जगह है एक बार में या तो हम पिक्चर दिखा पाएँगे या तो इंग्लिश लिखवा पाएँगे। तो पसंद तो यही करते होंगे कि पहले समझ लें फिर लिखते रहेंगे, या पसंद उल्टा है? जैसा बोलिएगा वैसा, पहले लिख कर फिर समझें। हम तो दोनों स्थिति के लिए तैयार हैं। ठीक है ना? देख लिए?
क्लॉकवाइज सर है ना सर?
नहीं नहीं, अरे क्लॉकवाइज दिख रहा है ये। कैसे घुमाया है? घड़ी का उल्टा है कि घड़ी देखिए, ये घड़ी का उल्टा डायरेक्शन, यहाँ है मार्कर, ऐसे घुमाए हैं तब न जुटा है थीटा प्लस अल्फा। क्लॉकवाइज कर दे तब तो घट जाए अल्फा, और घट जाए अल्फा का मतलब सीधे अल्फा की जगह माइनस अल्फा लिख देंगे। हेडिंग लिख दिए, उतना भर जगह था ना, पूरा मैथ लिखने भर प्लेस था ही नहीं मेरे पास। मिटाएँ इसको?
Yes sir.
ओके, और देखिए ना, क्वेश्चन बनाएंगे तो सब यूज करेंगे, पहले बेस तो बन जाए। Number one, if we rotate any complex number z about origin by an angle alpha in anti-clockwise direction, then it will become z1 equals to z into e to the power iota alpha. कोई दिक्कत? समझा लिए हैं, उसके बाद लिख रहे हैं। एकदम फीलिंग आ जाए प्लस साइन की। एंटी क्लॉकवाइज में जाने का मतलब एम्पलीट्यूड भी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही मेजर हो रहा है, पॉजिटिव, ठीक है ना। तो बढ़ गया, इतना हम पहले से थे, इतना और ऐड कर दिए। क्लॉकवाइज में वही चीज घट जाता, क्लॉकवाइज में साइन माइनस हो जाता है, क्लॉकवाइज में 50 डिग्री चले तो माइनस पचास काउंट होगा। कितना स्मूथ टच है, ठीक है ना। एनी डाउट अबाउट दिस? नहीं ना,
No sir.
हो गया मेरा नंबर टू। अभी तो पूछ रहे थे, कोई डाउट तो नहीं है ना। और ये क्या हो जाएगा, e to the power minus iota alpha. इससे कॉस को दुख नहीं है, साइन को दुख हो गया। किसको दुख हो गया? साइन को। ई टू द पावर, ठीक है ना, आयोटा, जैसे आपको अच्छा लगे। आप अगर यही देखना चाहते हैं तो यही देख लें। Cos alpha minus iota sine alpha, cos alpha minus iota sine alpha.
मेरे मन में तो एक और अच्छी बात आ रही है कि z into e to the power iota alpha का कंजुगेट। पूछिए क्यों? E का पावर आयोटा अल्फा होता cos alpha plus iota sine alpha, उसका conjugate cos alpha minus iota sine alpha. और आपको पता है cos minus theta cos theta होता है, उसको तो कोई असर पड़ेगा नहीं, माइनस लेने से बर्बाद हो गया बेचारा साइन। तो कंजुगेट अब हम लोग पढ़े हुए हैं, जैसे मर्जी वैसे काम कर दे। ठीक है, कोई ट्रबल? मेरा पहला दूसरा दोनों हो गया, और शायद आप भी खुश हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर क्लॉकवाइज का नहीं भी फॉर्मूला लिखेंगे, कहेगा क्लॉकवाइज में अल्फा, तो दैट मीन्स एंटी क्लॉकवाइज का माइनस अल्फा हो गया। ओके, उसके बाद फिर एक पिक्चर देखिए। If this point P and this point O, OP तो अब देखते देखते मन भर गया होगा। This length is R, this, this is theta. अब क्या लिखने की जरूरत है एम्पलीट्यूड वगैरह? नहीं ना, ठीक। अगर आप ओपी लाइन, ओपी वेक्टर के अलोंग, ठीक है ना, इसी लाइन पे आगे बढ़ते चले जाएँगे, तो जो भी कॉम्प्लेक्स नंबर Z1 मिलेगा, क्या उसका एम्पलीट्यूड बदलेगा? नहीं ना। बदलेगा क्या? मॉडुलस। ओके, तो अगर z की value r into e to the power iota theta है, and if k is any non zero, ठीक है ना, जीरो देने से तो कोई फायदा ही नहीं, जीरो हो जाएगा। और उसमें भी दो केस, नॉन जीरो में पहला केस अगर k ग्रेटर देन जीरो है, और ग्रेटर देन जीरो रियल में लिखेंगे, ये भी लिख देते हैं भैया दिस बिलोंग्स टू रियल, और क्या नॉन जीरो, ठीक है ना, गुणा करने जा रहे हैं, greater than zero less than zero ये रियल की दुनिया में लिखा जाता है। आ गए। और second case k is less than zero, दो केसेस की डीलिंग होगी। उसमें भी कई एक लोग टुकड़ा बना देते हैं, k ग्रेटर देन जीरो में k greater than one and k less than one, बोला हम लोग भी मजा ले लेंगे सब चीज का।
तो अगर कोई आदमी पूछा के इंटू जेड, ये मेरी जेड वन की वैल्यू है, तो आप कहिएगा कि अगर ये रियल क्वांटिटी है और उसके बाद अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब है कि आपका एम्पलीट्यूड तो बदलेगा नहीं, ठीक है ना, आपका मॉडुलस बदल रहा है, और मॉडुलस का मतलब होता है यहाँ से यहाँ तक का लेंथ, ठीक है ना। अगर आप हाफ ले लेंगे लेंथ को तो मैं यहीं तक रह जाऊँगा, क्योंकि डायरेक्शन फिक्स्ड है। रियल से गुना करने पर क्या फिक्स है? डायरेक्शन। जाना इसी डायरेक्शन में है मुझे। ओके, सो ये पॉइंट ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा मेरे लिए? हाफ जेड। और आगे बढ़ेंगे तो कहीं three by four Z. Okay, और कहीं आगे बढ़ेंगे दुगना पे जाएँगे तो टू जेड। ओके, तीन गुना लंबाई के लॉन्ग थ्री जेड, उसी को हम जनरलाइज करेंगे अभी, ठीक है ना, कोई दिक्कत। उसी में पॉजिटिव में बोलता है कि अगर के लेस देन वन है तो वो कंप्रेशन बन जाएगा, के ग्रेटर देन वन है तो मैग्निफिकेशन बन जाएगा। कंप्रेस करना जानते हैं ना, छोटा करना, ठीक। और उसके बाद मैग्निफिकेशन का मतलब बड़ा करना, दोगुना कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। अगर निगेटिव ले लिया तब तो उल्टा हो जाएगा। क्यों उल्टा हो जाएगा पता है? माइनस वन क्या होता है? ई का पावर आयोटा पाई। अब तो आप रोटेशन भी सीख लिए हैं। Cos pi is minus one, sine pi zero, ठीक है ना। नहीं बोले तो हम वो भी लिस्ट लिख देंगे। पाई बाई टू पे कॉस क्या होता है और साइन क्या होता है, पाई पे क्या होता है, कहीं ऐसा ना हो बाद में टेंशन ना हो जाए। मतलब ये हैबिट, माइनस टाइम्स कर दिया, आप क्या करें, मॉडुलस तो जो है नॉन निगेटिव होगा, माइनस को कहाँ एडजस्ट करें, एम्पलीट्यूड में एडजस्ट करें। ब्रेक के पहले थोड़ा सा दिखाए हैं तमाशा, ठीक है ना। कहाँ एडजस्ट करें, एम्पलीट्यूड में। मॉडुलस को थोड़े ना आप निगेटिव कर दीजिएगा, औकात है। और लिखना है मॉडुलस गुना ई का पावर आयोटा एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड कहेगा मेरी शरण में आओ ना, पहचानो कि कॉस की वैल्यू कब माइनस वन होती है, आयोटा तुम्हारे पास नहीं है, और जब कॉस वन या माइनस वन होगा तो साइन अपने आप जीरो होगा, क्योंकि दोनों के स्क्वायर का सम वन होता है। दो चीज के स्क्वायर का सम वन है, उसमें से एक प्लस वन या माइनस वन हो गया तो दूसरा जीरो। सब तो बच्चों से भी बच्चा वाला सवाल है। तो ये नहीं कि भाई अपने घर से थोड़े आ गया मेरे पास, हम उसको बुलाए हैं यार माइनस वन को एडजस्ट करना है, साइन को जीरो करना है, तुम ही को माइनस वन बनाएँगे। किसको मैसेज दे रहे हैं? कॉस को, क्योंकि रियल पार्ट होता है कॉस और इमेजिनरी पार्ट साइन।
वो क्लैरिटी हो वर्क में, एकदम साफ सुथरा। ओके, इंग्लिश तो हम तुरंत लिख दें, समझ में तो आए।
सर के वाला रिपीट कर दीजिए एक बार।
अल्लाह, कौन केवला, कौन सा पॉजिटिव की निगेटिव की, कौन?
दोनों बता दो सर।
अच्छा, निगेटिव तो अभी नहीं बताए हैं तो रिपीट कैसे करें, वो तो अभी आने वाला है। पॉजिटिव का दो केस बताए, ठीक है ना। कब? या तो एक से बड़ा होगा तो आगे बढ़ेगा, एक से छोटा होगा तो पीछे जाएगा। एम्पलीट्यूड में नो चेंज, रियल से गुणा कर रहे हैं, ठीक है ना। जैसे निगेटिव से गुणा करेंगे तो एम्पलीट्यूड पाई ज्यादा हो जाएगा, ठीक है ना। ई का पावर आयोटा पाई आएगा तो आपको इधर के बजाय इधर भेजने लगेगा। माइनस जेड लेंगे तो एक यूनिट जितना आप आगे हैं उतना ही पीछे, माइनस टू जेड लेंगे और दुगना पीछे, and dot dot dot. Minus half Z लेंगे यहां पर। घबराते क्यों हैं? और कुछ नहीं, सब इसका कमाल है। एम्पलीट्यूड में नो चेंज, सब इसका, ये रिप्रेजेंटेशन का कमाल है। क्या ये आप ब्रेक के पहले सीखे हैं? ओके, देखिए ना, तभी तो हम इंग्लिश नहीं लिखते हैं, पहले पहले समझाते हैं, समझ जाइए तो ज्यादा अच्छा है। और इंग्लिश लिखते लिखते रिवीजन कर लेना है, ठीक है ना, तब ना क्वेश्चन देने में मजा आएगा।
सर वन के लिए एम्पलीट्यूड चेंज हो जाएगा।
निगेटिव के लिए एम्पलीट्यूड चेंज होकर कितना, पाई प्लस, क्यों होगा ये, क्यों का जवाब है। अब होगा और बोलना नहीं है, क्यों होगा, कितना होगा, क्योंकि निगेटिव कभी भी मॉडुलस की वैल्यू नहीं होगी। कॉम्प्लेक्स नंबर इतना है, आप माइनस जेड लेंगे तो आर कहेगा मुझे बक्स दो भैया, और ये माइनस वन को लेकर वहां जाओ, वो जो कहता है मानो, और ये भी कहता है मुझे ई का पावर आयोटा एंगल लिखो। तब मुझे पूछना पड़ गया कॉस से कि बताओ भाई रियल पार्ट तुम देते हो, कब माइनस वन बनते हो, ठीक है ना। जहां तुम माइनस वन या वन बनोगे वहां साइन अपने आप जीरो होगा, चिंता मत करो, तुम बताओ जल्दी। बोला पढ़े नहीं हो छोटे क्लास में, कॉस पाई बराबर माइनस वन, पूछे हम उससे और वो हम ही से पूछ लिया, ठीक है ना। कुछ भी आप जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं, वो आपसे करवा रहा है रिप्रेजेंटेशन, यही करना पड़ेगा नहीं तो काम नहीं बनेगी, ठीक है। और एम्पलीट्यूड पाई से बढ़ने का मतलब है जो एंगल बना रहे थे उसमें पाई, अब पाई का नाम सुनते हैं स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन के ऊपर एंगल बोलिए ल, अरे स्ट्रेट लाइन के ऊपर ये एंगल पाई, तो कहता है लाइन बनाइए, चलिए पाई पीछे चलिए, इधर से इधर आइए, अपने आप सब कुछ कर देगा।
आप हेडेक मत लीजिए, आप इतना ही हेडेक लीजिए, मॉड जेड इंटू ई का पावर आयोटा एम्पलीट्यूड जेड, यही है जेड की पहचान। मॉड कहता है मेरे नाम पे निगेटिव मत लिखना भाई, निगेटिव वगैरह समझेगा एम्पलीट्यूड। समझा दिए ना कि समझना है तो कैसे समझेंगे, बोलिए भाई और क्या समझाएँ। और लिखें कि मुझे ऐसा अल्फा बताइए सच दैट कॉस अल्फा, यानी रियल पार्ट ऑफ, ठीक है ना, real part of complex that is minus one and imaginary part is zero, यानी sine alpha zero cos alpha minus one. Make it simple, ये कितना आसान है, ठीक है ना। लिखे इंग्लिश, आप सहमत हैं तो ऊपर हेडिंग क्या लगाएँगे पता है, multiplication of a complex number Z by a real number. Okay, और उसमें जीरो से नहीं करेंगे गुना, कि जीरो से भी कर दें, जीरो से गुना करेंगे तो मॉडुलस ही जीरो हो गया और जिन पे पहुँच गया। बढ़े आगे, अभी भी देख लीजिए, कोई दर्द कोई पीड़ा, पिक्चर चाहिए अच्छा, बीच में गाड़ी नहीं रुकना चाहिए। आप एक दिन नहीं दो दिन एक्स्ट्रा ले लीजिए कि भाई बेसिक में समय खराब हो गया मेरा, मुझे दो दिन चाहिए, छुट्टी कैंसिल कर देंगे, लेकिन बेसिक के बगैर आगे गाड़ी नहीं बढ़ने देंगे। तो एक तो पहले भी बोल दिया, आप ही लोग बोले कि भाई बेसिक से शुरू करने, ठीक है ना, कहीं बीच में पता चला वहाँ रोने लगते कि ये कैसे लिख देता है अचानक से। तो बेस का जो समय जाएगा वो हमारे जिम्मे, हम बढ़ा देंगे समय आपका, टेंशन मत लीजिएगा। नहीं होता है बच्चे चिंतित, अरे बाप रे बाप ये क्या कर रहा है, मेरा दो, दो दिन ऐसे ही बर्बाद हो जाएगा क्या। नहीं होने देंगे बर्बाद एक दिन भी, उतना टाइम एक्स्ट्रा मिल जाएगा, डोंट पैनिक। मैक्सिमम टाइम जानते हैं, बड़ा बड़ा थ्योरम से ज्यादा दर्द बेसिक देकर चला जाता है क्वेश्चन बनाते वक्त। लिखें तो ऐसा पट्टा बाँध दिए, ओ इधर multiplication of a complex number by a real number.
K, k is non zero, ठीक है ना। Number one, if k is greater than zero then z1 equals to kz represents complex number in the same direction. कोई डायरेक्शन को लेकर टेंशन, कुछ नॉर्थ ईस्ट और साउथ वेस्ट वगैरह भी बोले क्या? ठीक है ना, डायरेक्शन इस दिशा में जा रहे हैं उसी दिशा में चलिए। In the same direction with modulus k times of z, उसी डायरेक्शन में के टाइम्स कर दीजिए। हाँ करते हैं। वायरलेस से जानते हैं क्या हुआ, उसमें कान में लगा देता है और ज्यादा दर्द शुरू हो जाता है। एक कान में लगाने वाला आता है जिसमें ये इसका चक्कर नहीं रहता है। एक आध देखते हैं उसमें कंफर्टेबल वाला कुछ रहा तो इससे भी निजात पा लेंगे।
ये वाला भी आता है सर, वायरलेस वाला।
क्या ये वाला भी?
हाँ सर,
अच्छा पता नहीं, हमको तो जो ला के दिए, हम तो ज्यादा बाहर का जो है ताम जाम देखे नहीं है। तो पूछते हैं वैसा रहेगा बिना वायर वाला तो ठीक है, ये तो ठीक है, इस तरह का लगाने वाला में कोई दिक्कत नहीं।
लेकिन बैटरी वाला देख के लाना पड़ेगा, ज्यादा बैकअप दे, नहीं तो बीच में खत्म हो गया तो गया फिर सब।
अच्छा ठीक, लिख लिए ना विथ मॉडुलस, एकदम कॉन्फिडेंस के साथ वही डायरेक्शन रहेगा, केवल मॉडुलस के टाइम्स। मॉडुलस क्या होता है? ओ से जोड़ने के बाद जो लंबाई होता है। अब उसमें भी कहिएगा कि अगर के ग्रेटर देन वन है तो देखिए कि बढ़ गया, ठीक है ना। कोई कहेगा कि जो है आज दुगना मिठाई खाइए, तो कल खाए थे पांच, तो आज क्या खा लीजिएगा, दो, नहीं ना, कितना खाइएगा, दस, दुगना हो गया। ठीक, कहेगा आज आधा खाइए तो कितना खाइएगा, ढाई। कोई ट्रबल? मेक इट सिंपल, ऐसे नहीं कोई टेंशन का मुद्दा है। बोलिए तो हम वो भी लिख दें, चलेगा। Second, if k is less than zero then z one बराबर this represents complex number in the direction जस्ट अपोजिट। अब आप कहेगा कि अपोजिट किसको कहते हैं, वो पता है कि नहीं पता है? नहीं तो सब लिखा हुआ जो है बेकार हो जाएगा। इसका अपोजिट का मतलब इसी लाइन पे उल्टा साइड आइए। कभी पैरेलल और एंटी पैरेलल नाम सुने हैं? ये दोनों वेक्टर क्या होता है जानते हैं? पैरेलल, और एक ऐसे भाग रहा है, दूसरा ऐसे भाग रहा है, वो एंटी पैरेलल। इसको कहते हैं जस्ट अपोजिट। हम चले यहाँ से यहाँ तो तुम चले यहाँ से यहाँ, तो ये भागा नॉर्थ ईस्ट तो ये भागा साउथ वेस्ट। ये तो हम बोल रहे थे कि ज्यादा होगा तो ये भी बोल देंगे, और क्या करेंगे, नॉर्थ ईस्ट और साउथ वेस्ट, कोई ट्रबल। लेकिन हाँ, जो इंग्लिश लिखे, इंग्लिश वो कम है, समझदारी आपका ज्यादा है। समझने के बाद अगर कुछ भी लिखते हैं तो और ज्यादा हजम होता है। तो हम तो डर से लिखने के बाद तुरंत रुक गए कि कहीं जस्ट अपोजिट समझ ही में नहीं आया तो पता नहीं अब कहाँ अपोजिट लें, हम तो बर्बाद हो गए। अरे तो ऑरिजिन से आप इधर जा रहे थे, उल्टा क्या होगा, आप इधर जाने लगिए, कोई दिक्कत? Just opposite to that of Z and whose modulus is mod k times of modulus of z. हम्म, अच्छा ये क्यों लिख दिया, mod k times of modulus of z दिखाएँगे, ठीक है ना? पहले इस चक्कर में थे कि पूरा इंग्लिश लिखे, mod k times of modulus, क्योंकि दोनों जगह मॉड मॉड रहेगा तो टेंशन ना हो जाए। मॉड के टाइम्स मतलब माइनस पांच है तो पांच टाइम्स, क्योंकि माइनस एडजस्ट हो गया एम्पलीट्यूड में और आपको जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में भेज दिया। तो ये पिक्चर का कॉन्फिडेंस है। इंग्लिश लिखते हुए आपको अच्छा लगना चाहिए, ये मेरा विश्वास है। जो सीखे हैं वही लिख रहे हैं। के के बाद कहां पे, in the direction just opposite to that of Z and whose modulus is mod k times of mod z, mod k times of mod z, यानी z1 का modulus magnitude of k times of mod z, ये होगा। ओके, किसी तरह का कोई तकलीफ? अच्छा वहीं पूछ रहे थे, वहां तो डायरेक्शन जस्ट अपोजिट, ठीक उल्टा का मीनिंग भी समझा दिए पिक्चर से देखिए। इस डायरेक्शन का ठीक उल्टा ये है, सीधे 180 डिग्री पे आना है, 180 डिग्री पाई रेडियन, दोनों एक ही बात है, ठीक है ना।
सैंडर्स जी का माइक ऑन है सर।
किनका
सैंडर्स
क्या नाम बताए? साइन इनवर्स
Sanders Sanders
नहीं समझ पा रहे, फिर एक बार बोलिए।
S A N D E R S Sanders.
अच्छा, S A N D E R S, ये तो एक अंग्रेज था, सॉन्डर्स लग रहा है, उधम सिंह उसी को मारे थे ना।
लग तो रहा सर, ऐसा मूवी में दिखाया था।
हाँ ऐसा लग रहा है हमको भी, लेकिन ये सैंडर्स कहाँ दिख रहा है, तो दिखे ही नहीं हमको। हाँ रुकिए देखते हैं कोशिश करके।
सर अननोन का भी ऑन है।
किनका? अननोन का?
अभी ऑफ हो गया सर।
अच्छा ऑफ हो गया। सैंडर्स साहब नहीं लेकिन दिखे
मेरे बगल में है सर।
हैं, बगल में दिख क्यों नहीं रहे हैं?
हाँ सर, नहीं तो सर,
मेरा आंख खराब हो गया इधर, क्या है?
नहीं सर, लास्ट में होंगे इसलिए नहीं दिखे होंगे।
चलिए कोशिश एक बार और करते हैं। हाँ
सीमांचल जी का ऊपर है।
हाँ, ये तो ओप्पो है आपके बगल में, कहाँ दिखे?
सर आपके जस्ट नीचे दिख रहा है।
हाँ
आपके जस्ट नीचे सेंडर जी।
अच्छा, पता नहीं उधर तो भाग भी जाते हैं इधर से। चलिए सेंडर साहब को सदमती आ जाए, आइए, कोई दिक्कत?
एन है, एन है।
हाँ देखिए इधर, इधर सेंडर साहब का ऑन है, इधर आ गए ना, कोई दिक्कत? तब तक आप समझ लिए ना क्या हुआ, कोई ट्रबल?
ओके।
हाँ चलिए हो गया।
अब आइए देखिए क्या क्या हम लोग करते हैं। पहले तो एक थोड़ा सा ट्रायंगल का क्वेश्चन करके कॉन्फिडेंस बढ़ाते हैं, ठीक है ना। पहले जनरल देते हैं, उसके बाद फिर एक आध न्यूमेरिकल टाइप का। अभी तो Z1 प्लस Z2 की प्रॉपर्टीज, उनके ऊपर भी क्वेश्चन करना है, करते रहेंगे। लिखिए, लेकिन यहाँ तक सब कंट्रोल में है ना। अंडर के बीच बीच में क्वेश्चंस भी आते रहना चाहिए, नहीं तो अभी तो मेरा लालच आ गया था लाइन सेगमेंट और लाइन, उनका भी जो है बारह न्यारा कर दे, फिर सोचे कि नहीं थोड़ा एक आध हो जाए पहले। अंडर व्हाट कंडीशन, ठीक है ना, complex numbers Z1, Z2 and Z3, ठीक है ना, आर वर्टिसेस ऑफ एन। कुछ इंग्लिश समझ में ना आए कि क्या क्वेश्चन पूछा है तो पहले तो समझ लीजिए। और ट्रायंगल का कई एक बार पूछे हुए हैं ये सब देकर कि ऐसे और ऐसे, आप बनाइए तो सही। ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल, अगर आप डेफिनेशन नहीं जानते हैं तो वो भी पूछ लेंगे। लिख लिए Z1, Z2, Z3 के ऊपर क्या कंडीशन रहेगा such that they are vertices of equilateral triangle. Equilateral triangle की क्या प्रॉपर्टी है? All three angles are
All sides are
All sides and
equal, हाँ very good, and all sides are very good, हाँ ठीक है, सारे एंगल पाई बाई थ्री, सारे साइड का लेंथ इक्वल।
all sides and angles are same.
अब ना मजा आएगा, सब कुछ तो आ चुका है थ्योरी में। ठीक, दिखा दे क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है उसके हिसाब से। If this is Z1, this is Z2 and this is Z3, then they will be vertices of equilateral triangle. If this length, this length, this length are same and these all three angles are pi by 3. इतना तो मेरा विश्वास है कि आपको आता है। अब कुछ फायदा उठा ले हम लोग भी। तो पहले तो मिटाने का इजाजत दीजिए, क्वेश्चन साफ कर देना, बोर्ड थोड़ा साफ सुथरा रहेगा। इतना छोटा पिक्चर में क्या मजा आएगा।
ठीक, कोई दिक्कत? आइए पिक्चर बना देना। This is Z one, this is Z two, this is Z three. This angle is, this angle is pi by three. Direction आप खुद देख लेंगे, कैसी जरूरत है। और क्या कहते हैं, एबीसी नाम लिखें। अब जेड वन लिखना या पी लिखना बात बराबर हो चुका है, तो ऐसा नहीं कि एबीसी लिखने के बाद टच मिलेगा, ये सब दिन गया अब, ठीक है ना। पी लिखे या एक्स वाई लिखे या एक्स प्लस आयोटा वाई लिखे, X cap plus Y J cap लिखे, R into E to the power iota theta लिखे, mod Z into E to the power iota amplitude Z लिखे, सब एक ही बात। यानी पहले तो हम आपसे लाइसेंस ले रहे थे कि कुछ भी लिख देंगे मेरी मर्जी, चलेगा ना, कोई दिक्कत? अब आइए यहां पे देखिए, किसी एक को पाइवट पकड़ लीजिए, पॉइंट ऑफ रेफरेंस पकड़ लीजिए, स्टार्टिंग पॉइंट पकड़ लीजिए। किसको पकड़े बोलिए, किसको पकड़े? जेड वन को। जेड वन को बोले कि भाई तुम अगर पाइवट हो तो ये बताओ तुम्हारे निगाह में ये जेड, जेड टू कैसा है, कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर रिप्रेजेंट करेगा। With respect to Z one, Z two will represent complex number Z two minus Z one. With respect to Z one, Z three will represent complex number Z three minus Z one. अब कहता है कि भाई ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है ना, अगर आप इसको 60 डिग्री से इस डायरेक्शन में रोटेट करेंगे about Z one, then it will become Z three minus Z one. Are you happy? यही तो मौका है जो भी सीखे हैं उसको सेटल करने का। कोई दिक्कत? मैं यहां पे जाकर अपना कंपास का नीडल लगा दिया और यहां पे मेरा पेंसिल का नोक है, पॉइंट है, उसको 60 डिग्री एंगल से घुमाएंगे तो वो पॉइंट यहां आ जाएगा। यही है ना रोटेशन। ओके, ये डायरेक्शन घड़ी के साथ जा रहा है या घड़ी का उल्टा?
घड़ी का उल्टा, घड़ी ऐसे आता है, ये घड़ी का उल्टा है, ये ऐसे जा रहा है।
Anti clockwise.
नहीं तो घड़ी है पीछे, आपके हाथ में भी घड़ी है तो देख सकते हैं घड़ी कैसे चलता है। ठीक है, कोई ट्रबल? चलिए, सो पहला equation about Z1 we are doing rotation. अच्छा, ये भी लेंथ भी नहीं बदलेगा। We are going to get Z3 minus Z1 equals to Z2 minus Z1 into e to the power iota pi by 3. Confident? ज्यादा बोलिएगा तो रोटेशन अबाउट Z1 बोल देंगे, ज्यादा और बोलिएगा तो Z1 के ऊपर जाकर आँख बना देंगे, और बोलिएगा तो शिफ्टिंग ऑफ ओरिजिन बोल देंगे। किस नाम पे याद कीजिएगा, हमारा ओरिजिन जो 2D का है वो जीरो जीरो से शिफ्ट होकर एक्स वन वाई वन पे पहुँच गया। ओके,
सर, ये e raise to power, e raise to power iota pi by three, Z three minus Z one के साथ क्यों नहीं मल्टीप्लाई किया?
अल्लाह बोलिए, किसके साथ, किसके साथ? तो इस
लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड में क्यों नहीं किया, राइट में किया?
क्यों नहीं किया अब हम पूछेंगे, क्योंकि हम क्या किए हैं इस पॉइंट के अबाउट ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर होता है उसको किस एंगल से रोटेट किए हैं, रोटेशन के बाद क्या मिला है
एंटी क्लॉकवाइज किया।
ये अब देखिए रोटेशन के बाद क्या मिला, ये मैं Z1 के रेस्पेक्ट में क्या था, इससे बोलिए, बात कीजिए, मार्कर क्या था Z1 के रेस्पेक्ट में, Z2 minus Z1 zero.
जीरो।
फिर ये मार्कर पूरा बोल रहे हैं, ये पॉइंट देखना होगा, अब इतना लंबा नहीं पहुँचा तो उसके लिए मत बोलिएगा, क्या डंडा निकालें क्या उधर से, ठीक है ना, इसी मार्कर को दो बार जोड़ दें, दो मार्कर देखिए, इस मार्कर के अबाउट ये पॉइंट क्या है, अभी भी नहीं पहुँचा, ठीक है ना, ये है Z2 minus Z1, इसको रोटेट किए किस एंगल से, पाई बाई थ्री से, ओके, तो रोटेशन के बाद क्या बन गया, रोटेशन के बाद Z1 के अबाउट Z3 minus Z1। अभी फॉर्मूला लिखे इतना देर में गायब हो गया, क्या लिखे, अगर कॉम्प्लेक्स नंबर Z को ओरिजिन के अबाउट रोटेट करेंगे अल्फा एंगल से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो जो नया कॉम्प्लेक्स नंबर रोटेशन के बाद प्राप्त होगा वो होगा Z into e to the power iota alpha, और वही उसका नाम है Z1। तब मैं हूँ Z1 ना, Z3 minus Z1 कर रहा है, I am Z1 with respect to this, I am this with respect to Z1, ठीक है ना, and this is this with respect to Z1।
तो इसमें कैसे गुना करें? उधर से पूछ दिए कि इधर क्यों गुना नहीं किए, तो हम रोटेट इसको न किए तो वहां पहुंच गए। हाँ, अगर उससे दुश्मनी है, उसी में गुना करना चाहते हैं तो इसको क्लॉकवाइज में रोटेट कर दीजिए, माइनस साइन के साथ गुना कर लीजिएगा। तो, तो हम ऐसे भी कर सकते थे, दोनों साइड ई का पावर माइनस फाइव बाई थ्री से गुना करके। ओके, बी कॉन्फिडेंट, इतना देर भी नहीं हुआ थ्योरी करते करते कि टेंशन हो जाए। अब उसके बाद आप इसको नहीं देखना चाहते,
सर रिपीट करना, नेटवर्क चला गया था।
हाँ घबराइए नहीं, एक और मौका है, एक और मौका है। अच्छा, जिनको, जिनका नेटवर्क चला गया पूछ रहे हैं वो ये बोलिए कि अब आप किसको पाइवट चूज कीजिएगा। जेड वन को तो हम लोग कर लिए ताकि आपका छूटा हुआ भी बेकार न जाए। बोलिए जेड टू जेड थ्री में किसको पाइवट बनाए, खुद बोलिए। नहीं उनसे पूछने दीजिए बेचारे, उनका छूट।
Z two sir.
Z to को, ठीक है, नेटवर्क चला गया था बोले, मतलब समझिए आपका पुराना भी रिपीट हो रहा है। अब इसको साफ सुथरा कर दीजिए। अब अगर जेड टू पाइवट है तो जो भी कॉम्प्लेक्स नंबर बिखरा हुआ है उसको जेड टू के निगाह से देखना है। किसके निगाह से? क्योंकि इसको पाइवट बनाए हैं, ठीक है ना। यहां पर जाके हम लोग लठ गाड़े हैं, कोई दिक्कत? कि भाई यहां से देखते हैं कौन कितना दूर है, कोई दिक्कत नहीं? फिर दोबारा नहीं पलटेंगे, छूटा और नहीं छूटा सब लोग देख लीजिए। तो जेड टू के रिस्पेक्ट में जेड थ्री कौन है और जेड टू के रिस्पेक्ट में जेड वन कौन है? अपना ये थ्योरी रिवाइज हो रहा है, हम तो यही तो मौका तलाश रहे हैं। अब आप बोलिए, आपको क्लॉकवाइज नचाना है कि एंटी क्लॉकवाइज? एंटी क्लॉकवाइज तो एक बार हो गया था, मन करता था क्लॉकवाइज, जो मन करे सो, अन्यथा इधर से उधर बदल जाएगा।
क्लॉकवाइज।
अगर जेड टू के अबाउट इसको इधर रोटेट कर दिए तो ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है जो जेड टू के अबाउट अपने आप को ये कह रहा है, after rotation by pi by three it will become, ठीक है ना, दिस, ओके। और ये एंगल का डायरेक्शन क्या है? एंटी क्लॉकवाइज, नहीं डायरेक्शन पूछ रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। मैग्नीट्यूड क्या है? तो पाई बाई थ्री। चलिए फिर हमसे भी एंटी क्लॉकवाइज लिया गया, क्लॉकवाइज लेने का शौक होता तो इसको रोटेट करके यहां ले आइए, आपकी इच्छा, जो लिखवाना चाहे लिखवा लीजिए। तो
सर जेड टू को जेड थ्री की साइड में रोटेट कर रहे हैं।
आपको जिधर मन करे उधर कर लीजिए। इसको हम ऐसे रोटेट कर दें तो क्लॉकवाइज, इसको ऐसे कर दें तो एंटी क्लॉकवाइज, बस देखते रहिए, देखते रहिए, दोनों मौका, ठीक। तो मेरी इच्छा हो गई, मुंह से पहले निकल गया था कि मैं इसको उधर ले जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो Z1 माइनस Z2 जो after rotation by angle pi by three in anti clockwise direction है, that is equal to Z3 minus Z2 into e to the power iota pi by three. अगर वही क्लॉकवाइज का शौक रहेगा तो मैं इसको इधर रोटेट कर दूँगा, यानी दिस इंटू ई का power minus iota pi by three will become this. वो तो हम ऐसे भी अचीव कर सकते हैं। आप बोलिए कितना इत्मीनान का चीज है, कहाँ प्रेशर भाई।
Sir Z three minus Z two को हम anti clock sorry clockwise Z one minus Z two पे नहीं ले जा सकते।
क्लॉकवाइज कैसे ले जाइएगा? क्लॉकवाइज उधर होता है, क्लॉकवाइज इधर होगा ना। घड़ी देखिए, अब यहाँ तो हम पीछे क्या, अरे घड़ी के डायरेक्शन में ना घुमाइएगा, क्लॉकवाइज बोलते हैं तो घड़ी के डायरेक्शन में घुमाइए।
तो बाहर से नहीं, बाहर से नहीं लेके जा सकते सर।
घड़ी देखिए आगे पीछे कहीं दिख जाए तो, अगर
वही कह रही हूँ सर, ट्रायंगल के आउटसाइड नहीं जा सकते हम।
आउटसाइड चल जाएगा ना तो आउटसाइड ले जाना है हमको, आउटसाइड
यस सर,
तो निगेटिव
की वैल्यू आता है, वैल्यू
माइन
मैं पूछ रही हूँ।
उधर का आता है ना।
माइनस लगेगा ना sir, Z three minus Z two E के पर minus I pi by three.
कहाँ खो गए भाई, बोलिए इसका नाम था, बोलिए इसका नाम Z three minus Z two.
Z three minus Z two
इसको मैं किस एंगल से रोटेट कर रहा हूँ बोलिए,
anti clockwise
कितना एंगल, पाई बाई थ्री। तो anti Clockwise rotate करने के बाद क्या मिलेगा ये, तो जो मिलेगा वो पहले जो था इंटू ई का पावर आयोटा पाई बाई थ्री।
pi by three.
कोई दिक्कत? पहले ये थे, इस एंगल से रोटेट किए तो इतने बन गए। कैसे कंफ्यूज हो जा रहे हैं इतना छोटा सा थ्योरी में, कोई हौच पौच का स्कोप नहीं है।
सर इसमें क्लॉकवाइज डायरेक्शन लेते तो
और लेते अभी बाद में कीजिएगा, पहले जो एक आ रहा है उसमें देख लीजिए, कंफ्यूजन तो नहीं है ना। आ क्लॉकवाइज लेते क्या, इसी को उधर फेंक दीजिए ना, हो जाएगा। अब इसको मत कहिएगा कि तुमको क्लॉकवाइज लेते हैं तो इधर का वैल्यू पता है नहीं ना, जहाँ पता होगा वही ना ले जाइएगा। क्लॉकवाइज लेना है तो इसको लीजिए, इसको क्लॉकवाइज लीजिएगा तो यहाँ पहुंचेगा, यानी इसके ऊपर किससे गुणा करेंगे, ई का power minus pi by three से, तो कितना मिलेगा ये, वो तो मुझे ऐसे भी मिल जाएगा यहाँ से, क्योंकि दिस इज इक्वल टू इतना इंटू ई का power minus pi by three, E का power minus iota pi by three, ठीक है ना। कोई दिक्कत? एक में दूसरा छुपा हुआ है, हेडेक नहीं लेना है हमें।
ठीक है sir, समझ गया।
Okay, now confident fully.
Yes sir.
अब उसके बाद क्या करना है, मुझे तो जेड वन, जेड टू और जेड थ्री के ऊपर कंडीशन देना है, देना है ना। आइए नाउ।
one divided by two, जैसे अच्छा लगे। इन साहब से मुक्ति मिले मुझे तो Z one Z two Z three में अपने आप इक्वेशन, वो सब तो बच्चा वाला चीज अब बच गया। Implies Z three minus Z one by Z one minus Z two equals to Z two minus Z one by, इतना अच्छा चीज मिलेगा कि कितना लोग तो ऐसे याद ही रख लेते हैं। यानी Z three minus Z one into Z three minus Z two is equal to minus Z one minus Z two का होल स्क्वायर। कॉन्फिडेंट? वो सब तो छोटा मोटा चीज है, असली काम तो हो गया। जो मेरा मकसद था ये बोलना था, वो अपने आप आएगा जो आना है। अब वो कैलकुलेशन कोई बड़ा काम नहीं है। So this imply Z three square minus Z one Z three minus Z two Z three plus Z one Z two, ये सब कौन सा काम है? That is minus Z one square plus Z two square minus twice Z one Z two. Okay, एक बार खटखट उड़ गया, यहाँ टू टाइम्स आ चुका है ना, minus minus plus two times, बाकी तो छोटा मोटा सजावट है। लोग याद रखने के लिए Z one square Z two square Z three square इसको इधर रखे, ठीक है ना, और इस साइड बाकी को भेज दिए, तो यहाँ से बच गया Z one Z two plus Z two Z three, ठीक है, प्लस जेड थ्री जेड वन। ये है कंडीशन। मतलब जो याद रखने वाले होते हैं उनको तो मजा आ गया। Z one square plus Z two square plus Z three square बराबर Z one Z two plus Z two Z three plus Z three Z one. लेकिन हमें याद से कोई मतलब नहीं था, हमें कंसेप्ट सीखना था कैसे एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज इन सब की बातें होंगी। ओके, कोई दिक्कत, कहीं कोई प्रेशर, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज का झमेला सब खत्म हुआ कि नहीं? साथ में एक चीज और खुश हो गया, पाइवट नहीं खुश हुआ? अभी देखिए ना कितना अच्छा अच्छा चीज सोचने के लिए मिलेगा। हम्म, अभी और दे रहे हैं, और दे रहे हैं, एक से क्या काम चलेगा। हाँ, ऑल इक्वल, कहीं कोई टेंशन इसमें? मिटा दें, कैलकुलेशन सबों का हो गया, इतना आ रहा है।
Without using this formula, इस फॉर्मूले का बिना इस्तेमाल किए हुए, ठीक है ना, इस प्रॉब्लम को बनाएँ। Find third vertex of equilateral triangle whose two vertices are 0 and 1 plus iota. Zero आसान हो गया थोड़ा, नहीं जीरो हटा दें क्या? कोई दिक्कत? लेकिन जब पूछता है तो जीरो का जो है कुछ ज्यादा प्रचलन भी है, क्योंकि हॉल में तो चाहता है कि कोई फॉर्मूला याद हो नहीं याद हो, कंसेप्ट पता है तो बच्चे से क्वेश्चन अच्छा से बन जाए, कम समय में बन जाए। Don't use this formula please, नहीं तो आप तो खुश हो के एक का नाम जेड वन, एक का नाम जेड टू और जेड थ्री एकमात्र अननोन, खट से सॉल्व करेंगे, निकाल लेंगे, उससे वेरीफाई करना है। कोई दिक्कत? फॉर्मूला यूज नहीं करना है। Question understood? अब आइए जरा आर्गंड प्लेन में। This is my 0, 1 plus iota is this, ये लिखे 1 प्लस आयोटा लिखे, what ever you want, ठीक है ना। अब यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी, ठीक है ना, सेम दूरी पे तीसरा वर्टेक्स होगा, और वो या तो इधर होगा या तो इधर होगा, तो आंसर एक नहीं दो आएगा। अब तो मन भी चमक रहा होगा कि जेड क्यूब मिलेगा और उधर जेड थ्री इंटू समथिंग मिलेगा, तो क्वाड्रेटिक तो आना ही आना है। अब ऐसे आपकी बुद्धि में भी आ रही होगी कि हाँ भाई एक वर्टेक्स इधर संभव है और एक वर्टेक्स उधर है, एक इस डायरेक्शन में घुमाकर और दूसरा इस डायरेक्शन में घुमाकर मिलेगा, ठीक है ना। कॉम्प्लेक्स नंबर आ जाने से वो जो झमेला कोऑर्डिनेट में था ना, माना कि this is x comma y, तो इसके बीच का डिस्टेंस उतना ही जितना इसके बीच का डिस्टेंस, और यहाँ से दूसरा इक्वेशन, इन दोनों के बीच की दूरी एक इक्वेशन मिल गया, और इन दोनों के बीच की दूरी एक इक्वेशन एक्स वाई में मिल गया दूसरा, दो अननोन दो इक्वेशन चटाचट सॉल्व किए जो कोऑर्डिनेट में आप करते थे। कॉम्प्लेक्स के आने के बाद वही चीजें आसान हो गई। बना तो हम पहले भी लेते, लेकिन तब झूठ मूठ का पापड़ बेलना पड़ता। अब आपका जान बच गया, अब आपका रोटेशन अकेले संभाल लेगा मोर्चा। अब ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर है जो थर्ड वर्टेक्स का रोल प्ले करने वाला है, पहले इस, ये जीरो और ये वन प्लस आयोटा हो गया ना, इसका नाम ए और इसका नाम बी रख दें, एक बार मुझे मिलेगा सी, एक बार मुझे मिलेगा सी डैश, एक बार उधर एक बार इधर। अब उधर इधर भी नहीं बोलना है, एक बार एंटी क्लॉकवाइज साठ डिग्री, एक बार क्लॉकवाइज साठ डिग्री, हो गया। इसको घुमाएँगे। कोऑर्डिनेट में तो हम लोग बोलते थे एक बार इधर एक बार उधर, अब बोल रहे हैं एक बार क्लॉकवाइज और एक बार एंटी क्लॉकवाइज। अब बोलिएगा ये कॉम्प्लेक्स नंबर को जब यहाँ रोटेट करेंगे, किस एंगल से रोटेट किए हैं? पाई बाई थ्री से, ठीक है ना। और क्या डायरेक्शन है? क्लॉकवाइज। तो C will be equal to one plus iota into e to the power, ये जीरो देने का फायदा मिल गया मुझे, minus pi by three. Are you confident? हो गया थर्ड वर्टेक्स तैयार। कोऑर्डिनेट में भी पूछेगा कोई दिक्कत नहीं है, वेक्टर में पूछेगा कोई दिक्कत नहीं है, किसमें पूछेगा पूछ ले। कॉम्प्लेक्स तैयार है हर स्थिति में कन्वर्ट होने के लिए। पिक्चर में ही खेल खत्म हो गया। और ये डायरेक्शन कौन सा है? Anti clockwise. So what is C dash? One plus iota into e to the power iota pi by three. Confident? दो थर्ड वर्टेक्स के लिए दो दो वैल्यू होती, दोनों निकल गया। Third vertex can be either this और दिस, पता नहीं आप इधर बनाना चाह रहे हैं कि इधर, हम तो अपना प्रॉपर आंसर देके जाएँगे। और देख लीजिए एक लाइन में मामला साफ हो गया, कुछ नहीं लिखना पड़ेगा, अब केवल कैलकुलेट करना है। So third vertex will be either C और C dash, and where C will be this and C dash will be this. Is it okay? Picture खराब लग रहा है तो और बड़ा बना दें।
लेकिन पिक्चर छोटा बड़ा के चक्कर में कंसेप्ट खराब नहीं होना चाहिए। वो आप जब मन करे बनवा लीजिए, ऐसा कि फिर दोबारा तनाव ना हो कि हम किए क्या थे। फॉर्मूला के भरोसे हम थोड़े हैं, फॉर्मूला के भरोसे रहेंगे तो इक्विलेटरल का पढ़ेंगे, कल को रेक्टेंगल पूछ लिया तो, स्क्वायर पूछ लिया तो, ठीक है ना, कोई ट्रबल तो बोलिए, उसके बाद कैलकुलेट भी कर दें। दिस वन इज, बस इसी के लिए रुके हुए हैं, one plus iota cos minus pi by three, बोलिए cos sixty degree minus iota root three by two. ये सब क्या समझाएँ, उसमें भी दिक्कत है। ई का power iota theta is cos theta plus iota sine theta, दो चार बार वही बुलवा लेंगे हम। अब उसमें क्या गाड़ी रुका हुआ है, अब तो करना चाहिए था, अब हम बताते हैं, गुना ही भाग तो करना है, और भाग भी नहीं करना है, गुना करना है। One plus iota into one by two plus iota. आज सोचिए तो मल्टीप्लीकेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर खुश हो रहा होगा, मेरा भी काम हो गया, अभी तक तो डिफिनीशन था मेरा, अब एकदम सात सात गुना हो रहा है। मतलब करना ही था गुना, क्या जो है बीच में करके दिखाते आप, समय पे करें तब ना मजा है। Okay, so real part half और उधर से plus root three by two, यानी root three plus one by two. Iota part में हाफ और this minus one by root three, यानी plus iota one minus root three by two. निकल गया एक वर्टेक्स। दूसरा वर्टेक्स बताइए, half minus root three by two, यानी one minus root three by two. एकदम कॉन्फिडेंस है, कहीं कोई दिक्कत, ये सी डैश का निकाल रहे हैं, वो सी का निकाल दिए, अलग अलग।
सर यहाँ दो केस बन रहे हैं, एक केस के लिए दो कंडीशन होंगी।
अब बताइए कहाँ कौन सा टेंशन ले लिए, ये सब पहले ही बोल दिया कीजिए, आप केवल कैलकुलेशन कर रहे हैं। आप तीसरा वर्टेक्स फाइव बाई थ्री एंगल पे इधर भी रख सकते हैं, उधर भी रख सकते हैं। कोऑर्डिनेट में तो हम ऐसे फ्री में बोलते थे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में कि अगर,
हाँ सर, मतलब एक एंटी क्लॉकवाइज होगा, एक क्लॉकवाइज होगा।
हाँ बस हो गया दोनों रोटेशन तैयार। हाँ, ये सोचिए, छोटे क्लास का सवाल बनाइए ना, दो वर्टेक्स दे दिया और कहा कि इक्विलेटरल का तीसरा वर्टेक्स बनाइए, ठीक है ना। तो तीसरा वर्टेक्स बनाने का मतलब तीसरा वर्टेक्स या तो आप इधर बनाइए साठ डिग्री या तो आप इधर बनाइए साठ डिग्री, कोई दिक्कत है?
बोलिए हम कंपास तंपास लेके साठ साठ बना भी देंगे। लेके आए क्या? कंपास लेके आए, साठ डिग्री कैसे बनता है पता है ना? नहीं याद आ रहा है? ऐसे लिए और यहाँ गोल घुमाए और यहाँ पे जाके जो है कट मारे, एक पहला कट, पहला कट साठ डिग्री। क्या बात कर रहे हैं, तो बनवा भी लीजिएगा क्या हमसे? कंपास लेके आए नहीं, कोई दिक्कत? एकदम अच्छा लगे इन सब में, टेंशन ना हो थोड़ा सा भी। पुराना टच तो मेंटेन रहे, थोड़ा नया नया चीज भी आता रहे। आंसर आ गया। अच्छा, इसका आउटा पार्ट भी जरा लिख दें। इसका आउटा पार्ट क्या मिल गया? One plus root three by two. ये है दोनों पेयर, या तो वर्टेक्स थर्ड ये होगा या ये होगा। अब ये डिपेंड करता है कि आप क्लॉकवाइज में जा रहे हैं या एंटी क्लॉकवाइज में जा रहे हैं। अब दोनों डायरेक्शन में जाना तो पड़ेगा ही। बनाना साठ डिग्री एंगल है, ठीक है ना। वो साठ डिग्री एंगल अगर ये है एक साइड, तो साठ डिग्री एंगल इधर भी बन सकता है, साठ डिग्री एंगल ऊपर भी बन सकता है। बोलिए एक बार, एक साठ डिग्री एंगल इधर भी बन सकता है, उधर भी बन सकता है। इसी को यहाँ सोफिस्टिकेटेड वे में एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज बोल रहे हैं। रफ वे में हम लोग कोऑर्डिनेट में बोलते भी थे, ठीक है ना, या तो ऊपर साठ डिग्री बनाइए या नीचे, बोलते थे ना भाई। हाँ, पचहत्तर पैंतालीस पे भी आ गए, सब आता है, साढ़े बाईस वगैरह भी निकल जाएगा, ट्वेंटी टू एंड हाफ,
फोर्टी फाइव से ले लें तो सर जीरो से।
हाँ फोर्टी फाइव से हाफ हाफ, वेरी गुड। कोई ट्रबल? आंसर तैयार है ना? अब अगर उधर से काम किए होते तो Z one square plus one plus iota square plus Z three square, Z three अगर आपका तीसरा वर्टेक्स है, Z one zero, Z two one plus iota, तो दिया हुआ है ना। कब की बात कर रहे हैं? जो फॉर्मूला रटे हुए हैं लोग उनके लिए क्या है फॉर्मूला इक्विलेटरल का? जेड वन किसका नाम है, जेड टू और जेड थ्री जिसको निकालना है। न पसंद आए जेड थ्री तो जेड लिख दीजिए, माना कि तीसरा वर्टेक्स जेड है, तो दो वर्टेक्स है जीरो और वन प्लस आयोटा, कौन सा टेंशन है भाई। लेकिन मुझे फॉर्मूला का कोई जरूरत नहीं है, उसका कंसेप्ट है इतना ही पता है। फॉर्मूला याद रहे न रहे, कैसे आ रहा है वो कंसेप्ट याद रहना चाहिए। हो सकता है एक्चुअल प्रॉब्लम में उसकी जरूरत भी ना पड़े, ठीक है ना। क्या कोई देर लगा बनाने में इसको? एक ही लाइन में तो लिख दिए, this into this, this into this. Hall में जाते जाते हो सकता है बच्चा पिक्चर भी ना बनाए, क्योंकि वो जान ही रहा है कि एक बार क्लॉकवाइज में ई का power iota minus pi by three और एंटी क्लॉकवाइज में ई का power iota pi by three से गुना करना है, कर दिया गुना, हो गया काम खत्म।
ठीक है ना, कोई दिक्कत? Equals to Z one Z two zero, Z one Z three zero, क्या मजा है इसमें। और Z two Z three one plus iota Z three, कैसा रहा? अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व नहीं करने आएगा, आता है कि नहीं आता है? फिर काम खत्म। स्थिति तो यह है कि याद है तो ठीक, नहीं याद है तो और अच्छा। कोई झमेला तो नहीं है ना याद करने का, सबसे बड़ा टेंशन, इससे तो हम मुक्त हो गए। Z one square plus Z two square plus Z three square बराबर Z one Z two plus Z one Z three plus Z two Z three, use कर लिए, दो दो जीरो हो गया, जीरो का इतना बड़ा फायदा। ओके, आएगा आएगा, घबराते क्यों है, जीरो के प्लेस पे अच्छा आएगा। अभी हम जीरो पे बनाएँगे, अभी जेड वन जेड टू पे बनाएँगे। और तो हम जीरो मेरे हाथ से निकल गया कि भाई पेपर ऊपर का जो है एक वर्टेक्स जरूर जीरो रहता है। फॉर्मूला बनाया है Z one Z two Z three पे, किसी जेड से डर लगेगा क्या? आ गया ना। So Z three square minus one plus iota Z three, और इसकी value one square plus iota square cut गया, प्लस टू आयोटा बराबर जीरो, यही है ना। So Z three is equal to one plus iota plus minus under root B square, B square का मतलब two iota minus four A C minus six iota divided by, ठीक है ना, टू। कोई दिक्कत? ठीक है ना। और अच्छा किए कि उधर से नहीं बनाए, पूछिए अच्छा क्यों किए? क्योंकि इधर वाली जो वैल्यू है माइनस सिक्स आयोटा का रूट, वो अभी आप सीखे भी नहीं है, स्क्वायर रूट और एनथ रूट निकालना। बाकी कैलकुलेशन तो ठीक है ना, B square minus four A C का, कोई दिक्कत? चलिए वो भी आ जाएगा आपको अच्छी तरह से।
सर ये जेड थ्री के बाद क्या लिखा है? माइनस वन प्लस
कहाँ पे जेड कहाँ जेड थ्री की बात कर रही?
आयोटा जेड थ्री प्लस, ऊपर ऊपर सर ऊपर।
ये
हाँ
टू आयोटा कैसे आया? टू आयोटा, इसका होल स्क्वायर कीजिए, one square plus iota square, बारह आ रहा है।
जी sir,
अच्छा अच्छा, रुक जाइए रुक जाइए, आते हैं आते हैं उसके ऊपर भी, ये देख लीजिए, ठीक है ना।
जी सर, जी sir.
One square plus iota square हो गया जीरो, बच गया टू आयोटा, वही लिखा हुआ है टू आयोटा। जेड थ्री बराबर minus this plus minus under root B square, B square हो गया आपका two iota minus four A C, चार दूना आठ, क्या यही तो आ रहा है?
ठीक है सर।
नहीं उधर कोई बोले तो हम कहेंगे जरा एक बार देख ले। अब कोई हेडेक नहीं लेना है। अभी माइनस रूट आयोटा तो छोड़िए, आयोटा का सारा रूट निकालने आ जाएगा, तीसरा चौथा एनएथ सब आ जाएगा, ठीक है ना। तो उल्टा अभी तो हम इसी को प्रवचन दे रहे हैं कि यार तुम्हारे तरफ से तो हम बर्बाद हो गए। हालाँकि बर्बाद क्या होंगे, माना कि this is equal to x plus iota y, दोनों साइड का स्क्वायर करके इक्वेट कर देंगे, काम तमाम, ठीक है ना। कोई दिक्कत? आ गए। अब आइए रेक्टेंगल, रेक्टेंगल या स्क्वायर बोलिए, टॉस कीजिए जल्दी से, रेक्टेंगल या स्क्वायर? रेक्टेंगल, ठीक है। और रेक्टेंगल का ही स्पेशल केस स्क्वायर होता है। लंबाई चौड़ाई का क्या अनुपात रखा जाए? लंबाई को दो गुना की, तीन गुना की, चार गुना की, पाँच गुना, जल्दी बोलिए।
तीन गुना सर।
तीन गुना, चार गुना। अब क्या करें, साढ़े तीन गुना कर दें? कोई
यस सर।
<laughs> कोई दिक्कत? लिखिए क्वेश्चन, इफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स। अच्छा, लिखते लिखते भी कोई शब्द खराब लग रहा हो कि ये हम समझ नहीं पा रहे कि ये क्या लिखा जा रहा है, तो भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि पहला ड्यूटी है क्वेश्चन ढंग से आना चाहिए समझ। क्वेश्चन ही नहीं समझ में आ रहा तो बनाएँगे क्या? If complex numbers z1 and z2 are vertices, मतलब वहाँ कुछ भी भर दे, are vertices of width of a rectangle, ठीक है ना, whose length is seven by two times. अब ये सेवन बाई टू क्यों आया? इधर से चार बोले, उधर से तीन बोले, तो तीन और चार का मिडिल क्या होगा? साढ़े तीन, seven by two, three and half, okay. Seven by two times of the width then its remaining pair of vertices will be fill in the blanks. जिसकी लंबाई चौड़ाई का साढ़े तीन गुना है, सेवन बाई टू टाइम्स है, और चौड़ाई का विड्थ का दो वर्टेक्स दिया हुआ है, ठीक है ना। मतलब ये दोनों वर्टेक्स को मिलाएँगे तो आपकी चौड़ाई मिलेगी। ऐसा ना हो कि इधर का एक वर्टेक्स और उधर का एक वर्टेक्स दूसरे चौड़ाई का, दो लंबाई या दो चौड़ाई होता है, पता है ना। ये सब कुछ नहीं है, ये सब वर्किंग रूल ठीक हो रहा है, ताकि आगे से रोटेट हो गए, ये हो गए, वो हो गए, उसका झमेला आपके दिमाग में नहीं रहेगा, एकदम साफ सुथरा होगा मसला। कोई दिक्कत? ये है बैरियर जिसको क्रॉस नहीं करना है। अगर आप देख लिए हैं तो क्या मैं मिटा दूँ? अब जगह दीजिएगा तब ना, आपकी तरह कॉपी थोड़े है, ठीक है। अच्छा, पहले रेक्टेंगल का डेफिनेशन बताएँ, नहीं ना। All four angles are and sides, हाँ, opposite sides are of equal length.
Opposite sides are equal sir and 90 degree.
चलिए, सब ठीक ठाक, मिटा देना। क्वेश्चन अंडरस्टूड? आइए, Z1 Z2।
साढ़े तीन गुना लग रहा है कि और ऊंचा उठाए, और ऊंचा, ठीक है ना? फीलिंग भी तो आने, पहले पिक्चर ये दिमाग में खींचा है कि नहीं, और एक जोड़ा ऊपर बनेगा तो एक जोड़ा नीचे। और इन सब के पीछे एक बहुत बड़ा मेरा मकसद भी है, ई का power iota pi by two वगैरह से दोस्ती करवाना, ठीक है ना। ये अगर मेरा पॉइंट ए बी है तो इधर अगर सी डी बनेगा तो इधर सी डैश डी डैश बनेगा, और लिखाएगा एक लाइन में लिखाएगा सब। और ये है 90 डिग्री और ये है 90 डिग्री। Are you happy? कोई एक रत्ती दुख। रेक्टेंगल का डेफिनेशन पहले ही पूछ लिए थे, बताना पड़ेगा, पिक्चर से साफ लग रहा है। ये भी 90, ये भी 90, इसका मीनिंग ही होता है राइट एंगल, ठीक है ना। अब आइए डी के बारे में लिखेंगे, सी के बारे में लिखेंगे, कोई दिक्कत? लिखने के लिए बस यही दो अस्त्र है, Z one Z two. With respect to Z two, एक बार बोलिए, with respect to Z two, Z one represents complex number Z one minus Z two. देख लीजिए, तीर चला दिए, और क्या करें। अब आपका काम क्या है जानते हैं? You should rotate it by 90 degree. तो रोटेशन के बाद तो इतना ही लंबाई लेके आएगा, तो after rotation multiply it by seven by two, तब उस डायरेक्शन में सेवन बाई टू टाइम्स हो जाएगा। अगर आप इसको रोटेट करवाएंगे पाई बाई टू से तो आप इसी लेंथ को प्राप्त करेंगे, भले ये 90 डिग्री पे घूम जाएगा लेकिन लंबाई अनटच्ड, लेकिन लंबाई चाहिए सेवन बाई टू टाइम्स। तो रोटेशन के बाद क्या कीजिए, इसको सेवन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ओके। और 90 डिग्री से रोटेट करना है तो पहले तो डायरेक्शन पूछिए, ये डायरेक्शन कौन सा, क्लॉकवाइज। और एक के साथ एक फ्री भी लिखिएगा। दूसरा वाला कह रहा है कि तुम क्लॉकवाइज हो तो तुम्हारा एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन के बाद हम बने हैं, जो तुम्हारा मान आएगा उसमें चुपके से हम प्लस लगा लेंगे। क्या लगा लेंगे? प्लस लगा लेंगे। तुम माइनस लिखो तो सही, मतलब ये नहीं कि दूसरा वाला जो है अब एक बार पहला पूरा कर दिए ऊपर वाला और तब नीचे वाले के पास जा रहे हैं, दोनों का काम एक साथ होगा।
और बाकी दो वर्टेक्स ऊपर मिलेगा तो दो वर्टेक्स नीचे। ऐसा ना हो कि एक वर्टेक्स ये और ये ये चुन लिए, बर्बादी हो जाइएगा। देखिए पिक्चर को अच्छा से। फाइन। अब बोलिए जरा, इससे बात कीजिए और उससे भी बात कीजिए। क्या बोलेगा कि मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में, ऐसे आप भी बोलिए, मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में, सी बोल रहा है। फिर बोलिए मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में, और बोलिए ना, उधर रिपीट हो जाता है इसलिए और ज्यादा बुलवा रहे हैं कि मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में क्या हूं, तो Z one minus Z two into e to the power minus iota pi by two into seven by two times. फिर बोलिए मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में इतना हूं, तो तुम असल में कौन हो भाई? तो बोला जेड टू जोड़ दो, क्योंकि जिस जिसके रिस्पेक्ट में होते हैं वो मुझसे घटा हुआ होता है। तो मेरा असली परिचय देना है तो जेड टू जोड़ दो। क्या कोई दिक्कत? एक ही लाइन में लिखाएगा, कंसेप्ट रहेगा तो धीरे धीरे पापड़ बेलना पड़ेगा, तब इतना देर से बुलवा रहे थे, ठीक है ना। जेड टू के रिस्पेक्ट में ये इतना है, ठीक है ना। रोटेशन के बाद जेड टू के रिस्पेक्ट में मैं इतना बनूंगा, और सेवन बाई टू का मैग्निफिकेशन करने के बाद मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में, क्योंकि घुमाया हुआ यहां से और बढ़ाया हुआ है यहां से, इसी वेक्टर को मैं बढ़ाया हूं, ठीक है ना। ओरिजिन पता नहीं इधर है कि इधर है, हम क्या जाने। तो जेड टू के रिस्पेक्ट में ये जो पॉइंट है वो इतना है। अगर मैं जेड टू के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना, मैं सर्टेन जेड हूं, तो हकीकत में मैं कौन हूं? जेड प्लस जेड टू, ठीक है ना। जेड टू के रिस्पेक्ट में जेड, याद आ गया? कोई दिक्कत? ये मत छोड़ दीजिएगा। जितना थ्योरी था सब टनाटन हो गया। तो नीचे वाला क्या कह रहा है कि मैं कौन हूं? तो बस खाली माइनस के जगह प्लस, माइनस के जगह प्लस। कैलकुलेशन में मेरा इंटरेस्ट नहीं है, कंसेप्ट में इंटरेस्ट है। इसमें सारा कुछ आ गया जो अभी सीखे थे, सब कुछ इन्वॉल्व हो गया। सी डैश क्या हो जाएगा? Z two plus seven by two times of, और एकदम बोर्ड साफ सुथरा है ना, बोर्ड एकदम साफ सुथरा है।
जेड टू क्यों ऐड किया सर?
अल्लाह
जेड टू क्यों ऐड किया सर?
चलिए एक और मौका है, लिख, लिख लीजिए।
Yes sir, Z two क्यों ऐड किया?
हाँ दो तीन लोग अभी बोल रहे हैं, हम सुन लिए कि जेड टू क्यों ऐड किए। अभी एक और मौका है, उस मौके के बाद बात करेंगे। लेकिन इस बार जो जो लोग बोल रहे हैं उनको भी साथ बोलना पड़ेगा, माइक पे सब लोग बोलिएगा उधर से, ठीक है ना। उधर पूछ रहे हैं कि जेड टू ऐड क्यों किए, तो अभी कह रहे हैं इस बार तो उधर भी बुलवाएँगे, इधर से तो बुलवा लिए हैं, एक मौका संजोग से बचा हुआ है अभी। आइए, ठीक है ना, आ गए, पिक्चर ठीक कर दिए। अब बोलिए, आप इसी को रोटेट करके ना यहाँ पहुंचाएँगे तो यहाँ पे पाइवट लेंगे, रोटेट करके 90 डिग्री से यहाँ पहुंचाएँगे, फिर इसको सेवन बाई टू टाइम्स करेंगे। तो इस वेक्टर का नाम क्या है बोलिए?
Z two minus Z one.
हाँ, this is Z two minus Z one, किसके रिस्पेक्ट में?
Z one के रिस्पेक्ट में।
origin is Z one. तो एक बार बोलिए, जो जो लोग पूछ रहे थे बोलिए एक बार उधर से भी। With respect to Z one this A B vector is,
Z two minus Z one.
ठीक है ना, and we are rotating this A B vector by 90 degree in this direction, घड़ी का उल्टा डायरेक्शन, ठीक। So after rotation with respect to Z one, आज भी मेरा पाइवट ओरिजिन कौन है? Z one. ओके, सारी बातें मैं जेड वन के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं, ठीक। तो जेड वन के रिस्पेक्ट में अब मेरी वैल्यू क्या हो गई? Z two minus Z one into e to the power iota pi by two. ये एंटी क्लॉकवाइज है। अपने आप इसको मैसेज देंगे कि तुम क्या बन गए? Z two minus Z one into e to the power minus iota pi by two. एक के साथ दूसरा फ्री में लिखा कीजिए, एक एंटी तो दूसरा क्लॉक। अब बोला भाई साहब हम तो ये पूछ रहे थे कि तुम हो कौन, पहले तो यहाँ पहुँचना है Z1 के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना, this is just this length, लेकिन इस लेंथ को मैं सेवन बाई टू टाइम्स करना चाहता हूँ, तो सेवन बाई टू टाइम्स करने का मतलब है जस्ट सेवन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि आप इसी वेक्टर को seven by two times enhance करना चाहते हैं, ठीक है ना। ये भी काम करवा चुके हैं। लेकिन ये सारी बातें तो हो रही है Z1 के रिस्पेक्ट में। हम आपसे पूछ रहे हैं कि आप किस कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे, ये बताइए ना। और कॉम्प्लेक्स नंबर का रिप्रेजेंटेशन कहाँ से शुरू होता है? जीरो से उस पॉइंट को ज्वाइन करने के बाद जो लाइन सेगमेंट होता है वो उसका रिप्रेजेंटेटिव है। उस लाइन सेगमेंट के ऊपर पता करेंगे कि एक्स की वैल्यू कितनी आगे बढ़ी और वाई की कितनी।
आपसे कोई पूछा कि आप बताइए जहाँ से on your mark set go दौड़ शुरू हुआ था उससे कितने किलोमीटर आगे हैं, तो आप उसको जवाब दे रहे हैं देखो ना हम अपने दोस्त से एक किलोमीटर आगे चल रहे हैं। मतलब यही जवाब पूछे हैं, पूछ रहे हैं कुछ और और जवाब दे रहा है कुछ और। पूछ रहे हैं कि जहाँ से गंतव्य से चले थे वहाँ से कितना दूर आगे हो, तो मैं अपने दोस्त से एक किलोमीटर आगे हूँ दौड़ में। ठीक है ना, तो आपका दोस्त वहाँ से जितना दूर आगे है उतना जोड़िए, वो आपका डिस्टेंस है वहाँ से। और कॉम्प्लेक्स नंबर का परिचय ओरिजिन से शुरू हुआ है कि ओरिजिन से एक्स के डायरेक्शन में कितना, वाई के डायरेक्शन में कितना, तब मेरी वैल्यू लिखाई है एक्स प्लस आयोटा वाई जाकर।
Sir resultant vector.
ओ फिर हाँ, तो और क्या पूछ रहे हैं, वर्टेक्स ना पूछ रहे हैं। वर्टेक्स पूछने का मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर, मैं हकीकत में कौन हूं, मैं इसके रिस्पेक्ट में ऐसा हूं, ये थोड़े बताना है मैं कौन हूं हकीकत में।
क्लियर क्लियर हो गया सर।
तो मैं तुमसे जो है पाँच रोटी ज्यादा खाने वाला हूं। अरे तुम खाता कितना है सोना बताओ। किसी को जो है इंडिकेट करके कह रहे हैं कि आपसे पाँच रोटी ज्यादा या कम। ठीक है, कोई ट्रबल? एकदम प्रैक्टिकली एक एक पॉइंट का निचोड़ मिल रहा है। क्योंकि होता क्या है जानते हैं, बड़े थ्योरम के ऊपर के क्वेश्चन में गलती नहीं होती है, गलती होती है जब बेसिक में ये छोड़ दिए वो छोड़ दिए, ऐड ही नहीं किए, घुमा तो दिए थे ऐड ही नहीं किए। अब बताइए Z1 के रेस्पेक्ट में मेरा परिचय ये है, तो मेरा हकीकत में परिचय क्या है? Z1 plus this. So this is your D. Are you happy? With respect to Z1, I am 7 by 2 times of this. So who are you actually? तो Z1 plus this. नीचे हो गया वो सब तो सजा देंगे हम, पहले आप कंसेप्ट समझिए ना, छोड़िए ना वो सब सजावट का चिंता मत। ठीक, ये आदत डाल लीजिए, शुरुआती दिनों में ये आदत डाल लेना होगा आप, ठीक है ना, क्योंकि बड़ा बड़ा काम हम तभी करेंगे जब उसके ऊपर का बेसिक ऑपरेशन ढंग से करने आए। नहीं तो पता चला क्वेश्चन बनाते बनाते बीच में वो विथ रिस्पेक्ट टू this था इसलिए जोड़ रहे हैं, और जोड़ते समय एक अलग पीड़ा शुरू हो गया, कब जुड़ जाता है कब कहता है नहीं जोड़ेंगे। जो पीड़ा लेना है बेस में ले लीजिए, ताकि एक्चुअल थ्योरम का जब फ्लो आए तो फ्लो मेंटेन रहे। ठीक है ना? Are you confident? अब बोल लिए विथ रिस्पेक्ट टू। अच्छा, रेडमी जी का माइक ऑन है, देख लीजिए, तबीयत खराब हो गई।
स्नीजिंग कर रहे थे सर।
अच्छा, अनम्यूट अब तो कर लिया लगता है म्यूट। ओके, कोई ट्रबल?
तो इसको लिख दे, थोड़ा ज्यादा नीचे हो गया है। अब एकदम फीलिंग आएगी एक सेकंड वाली। क्या हो गया, ऐसे देखिए कौन सा डायरेक्शन, क्लॉकवाइज, क्या लगेगा, माइनस एंगल पाई बाई टू, ठीक है ना, with respect to Z one, who are you, Z two minus Z one. तो घुमाने के बाद Z two minus Z one into e to the power minus iota pi by two, ठीक है ना। अब अभी सात बटे दो टाइम्स करना है खट, लेकिन ये सब हो रहा है जेड वन के रेस्पेक्ट में, हकीकत में कौन, तो जेड वन प्लस दिस हो गया। कौन सा टेंशन, कौन सा headache, no headache at all, be practical, ठीक है ना, हमेशा एकदम प्रैक्टिकल बन के। हो गया पेयर तैयार। अब क्या कहते हैं, ई का पावर आयोटा पाई बाई टू बहुत सस्ता है, बोलिए कॉस पाई बाई टू, या पहले दो चार बार ये भी चिल्लाना पड़ेगा, ई का power iota theta is cos theta plus, बोल ही लीजिए, पहला दिन जितना बोलना है बोलिए खूब। Cos pi by two zero, sine pi by two one, sine pi by two का coefficient iota, cos pi by two का वन, कोफिशिएंट की बात कर रहे हैं, वैल्यू नहीं, ठीक है ना। सो दिस इज आयोटा, वो सब तो छोटा मोटा मुद्दा है। So this is Z two plus, अभी मत कहिए पूरा सॉल्व करके दिखाओ, Z one minus Z two into iota, कोई न्यूमेरिकल रहता हम ना सॉल्व करें कि जेड वन पांच प्लस तीन आयोटा दे दिया, कुछ भी देते रहिए, क्या फर्क पड़ता है हमारे ऊपर। जब हम जेड वन जेड टू पे चीजों को डेवलप कर सकते हैं तो वन प्लस आयोटा दे दीजिएगा जेड वन की जगह, जेड टू के जगह थ्री प्लस फोर आयोटा, तो भाग जाएंगे, पुट करने में ही भाग जाएंगे। उसमें तो और मजा आएगा कि जेड वन के रिस्पेक्ट में क्या है पहचान ले रहे हैं। एनी डाउट? प्लस करना नहीं छोड़ना है, विथ रिस्पेक्ट टू का कंसेप्ट जबरदस्त है। जीवन भर ओरिजिन मिलेगा, इस आशा में मत बैठे रहिएगा, कभी कहीं और से भी कोई पोजीशन के बारे में पूछा जा सकता है। सो हैप्पी विद दिस। रही बात इसकी, इसकी वैल्यू क्या हो गई, जेड टू, अच्छा sine minus pi by two minus one, तो वहां लिख दें plus seven by two times of Z one minus Z two into minus iota. कोई trouble? Z one plus seven by two, अभी ये सब तो टाइम पास कर रहे हैं, Z two minus Z one iota. And last one is, तो जो टाइम्स इवन हम चाहते तो लेंथ को के टाइम्स कर देते, सेवन बाई टू के जगह के होता, ठीक है ना, तीन गुना चार गुना पांच गुना दस गुना जो भी करना है। लेकिन आज के बाद पाइवट का कंसेप्ट, रोटेशन का कंसेप्ट, ये सब आपकी मुट्ठी में हो, कोई ट्रबल, ठीक है ना।
अरे जो है रहने दीजिए ना, क्या कुछ गड़बड़ हो गया क्या? ठीक तो है, क्या हो गया? लीजिए अब कहाँ खोए हुए हैं उसमें, अब तो घूम गया, नाच गया, सब हो गया। Plus seven by two times of Z two minus Z one into minus iota. इधर माइनस आयोटा है, इधर आयोटा टाइम्स है। आयोटा थोड़ा नीचे लिखा गया, उसके लिए टेंशन है, जगह ही नहीं बचा था, क्या करते, स्टील पे लिख दें। हाँ, साइन पाई बाई टू कितना, वन, क्या हो गया आई cos pi by two zero.
sir D dash वाले नहीं दिख रहा वर्टेक्स क्या लिखा है? डी डैश,
जो लिखा है कैलकुलेट कर लीजिएगा ना, कौन सा टेंशन, कौन नहीं दिख रहा है?
D dash sir
D dash कहाँ है? डी डैश,
जो
डी डैश तो वहाँ है, वो तो और ऊपर लग रहा। अच्छा, Z one plus seven by two. और अब हम लिखे न लिखे आपको टेंशन है, अब तो जो कंसेप्ट सीखना था वो तो सीख लिए, ठीक है ना, कोई ट्रबल? देख लीजिए
इक्वल टू में दोनों e raise to power minus iota pi by two वाला लिख दिया।
कहाँ इक्वल टू में, अरे यहाँ माइनस आएगा, यहाँ प्लस आएगा, है ना। और लिखी या देखिए तो लिखा हुआ है, इधर माइनस और उधर प्लस, ऊपर नीचे अलग अलग है, तो ठीक ठाक। अच्छा पहले असली बात बोलने दीजिए हमें। पेयर ऑफ वर्टिसेस में क्या देंगे? एक तरफ सी डी देंगे और दूसरे तरफ सी डैश डी डैश। ऐसा चमत्कार मत कर दीजिएगा कि पेयर ऑफ वर्टिसेस जो रेक्टेंगल का होगा एक तरफ से सी डैश दे दिए, दूसरे तरफ से डी, दोनों ऊपर वाला या दोनों नीचे वाला। असली बात बोलने दीजिए ना, बाकी उधर का असली बात हो गया। पाइवट का ख्याल रहे इसके रिस्पेक्ट में, इतना एक्चुअल वैल्यू में पाइवट को जरूर जोड़ेंगे। कोई दिक्कत? ठीक है ना। कैलकुलेशन वगैरह के पीछे मत जाइए, पहले कंसेप्ट ध्यान से देखिए, कहीं कोई तकलीफ। अब रेक्टेंगल के बाद तो स्क्वायर बनाने का मन नहीं करेगा, क्योंकि उसका आंसर यहीं छुपा है। कैसे छुपा है बोलिए? अगर स्क्वायर रहता जिसके दो एडजेसेंट वर्टिसेस देते तो दो एडजेसेंट वर्टिसेस Z one Z two आएगा, तो इसमें कैसे आंसर छुपा हुआ है? हाँ, सेवन बाई टू को वन कर देंगे, हो गया।
सेवन बाई टू नहीं आएगा सर, वन हो जाएगा।
कोई दिक्कत? क्योंकि लेंथ और विड्थ बराबर, विड्थ का कितना टाइम्स लेंथ? वन टाइम्स।
तो शुभ काम में देर क्या है, खो जाए, लिखिए स्क्वायर भी खुश हो जाएगा। और इसके अंदर यही तीन ज्यादा प्रचलन में है। ये जितना कंसेप्ट रोटेशन और ये सब का सीखे है ना, उसमें रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये तीनों को ज्यादा नाम कमाए हुए हैं। तो स्क्वायर बेचारा दुखी क्यों रहे? रेक्टेंगल तो गजब खुश हो गया, उसका तो जनरल बन गया, जेड वन जेड टू एकदम जनरल पे। इक्विलेटरल ट्रायंगल भी खुश था, तो कम से कम स्क्वायर को, ठीक है ना, कुछ तो मौका दे दीजिए, पॉइंट ही के ऊपर मौका दे दीजिए। लिखिए क्वेश्चन, फाइंड, ठीक है ना, pair of remaining vertices of a square whose two adjacent vertices are, जो मन करे सो लिख लीजिए, बोलिए क्या चाहिए,
One plus iota one minus iota.
बस इतना आराम से काम चल जाएगा। चलिए R
Two plus five iota.
One one,
Two plus three iota.
हाँ तरह तरह का बोल दिए, सब टॉस करें क्या? हाँ वो पिछला दोनों बे-, बोले थे ना, उनके बीच में है ये वाली, हो गया। एक में माइनस भी लगा दें, चलिए ठीक है। अब दो तरह का लालच था, एक तो लालच ये आ गया कि कॉम्प्लेक्स नंबर लिखें, दूसरा लगा कि ये भी लिख देंगे तो कॉम्प्लेक्स ही तो है। ये कौन सा कॉम्प्लेक्स नंबर है, बोलिए एक बार।
One minus iota. One minus iota.
वन माइनस आयोटा। ये कौन सा complex number? Two plus three iota.
Two plus three iota.
One to one correspondence is there between a point in 2D plane, XY plane, Argand plane and a complex number Z. तो खैर लिखावट से दिख रहा है, इंग्लिश लिखे ना लिखे, तो हो सकता है कॉम्प्लेक्स नंबर न लिख के ऐसे लिख के भाग जाए। अब हॉल में देख रहे हैं कि यहाँ वर्टिसेज ऐसा लिखा हुआ है और ऑप्शन में लिखा हुआ है कॉम्प्लेक्स वैल्यूज, तो कहीं ऐसा नहीं कि चक्कर आ जाए, ये क्या हो गया भाई, इधर तो टपल लिखा हुआ है और उधर ऐसा, ऊपर से क्लेम के बीच में कोऑर्डिनेट का सवाल कैसे पूछ लिया मेरे पेपर में, एक और भारी आफत। ठीक।
पिक्चर और साउंड जा रही है ठीक से?
Yes sir.
ठीक है ना? हाँ।
हाँ सर।
हाँ, तब तो उधर किन्हीं को नहीं दिख रहा होगा तो इंडिविजुअल होगा। नहीं, एक मैसेज था इसलिए पूछे। आ जाइए। अब हॉल उल में इस फिराक में मत रहिएगा कि वन और माइनस वन को मैं गजब का ऐसे दिखाऊँगा, ठीक है ना, और टू थ्री को मैं ऐसे दिखाऊँगा, ऐसा लाइन बनाऊँगा। नहीं, कभी कभी होता है कि एक्चुअल पिक्चर बनाने के चक्कर में बच्चा हॉल में पड़ गया, उसमें भी बर्बाद हो गया, ठीक है ना। तो क्या दिक्कत है भाई, ये जो लाइन ऐसे बनता है उसको हम ऐसे बना लिए तो कोई बुराई है? हम जो है ऐसे ही अपना कॉपी शिफ्ट कर देंगे, मेरी मर्जी। कॉपी पे ऐसे बना हुआ है उसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे, मेरी मर्जी। तो हॉल उल में ये सब ड्रामा के चक्कर में नहीं, यही है ना भाई, वन माइनस वन और टू थ्री का मतलब दो इधर तीन इधर टू थ्री, तो इसको लिख के तब फीलिंग आ रहा है। नहीं, जैसे भी लिखेंगे फीलिंग आ जाएगा। कॉपी टेढ़ा नहीं करके देखे तो टेढ़ा कॉपी है इनका, है कि नहीं है, सीधा है, तब तो इसको टेढ़ा करने में क्या जा रहा है? किन्हीं का कॉपी एकदम भरपूर सीधा नहीं है, सबों का टेढ़ा टेढ़ा है थोड़ा सा। कोई भी लिखते हैं वैसे ही करके लिखते हैं। तो ये अच्छी बात है कि अब इसको भी टेढ़ा करने में दिक्कत नहीं है। आइए चलिए शुरू हो जाए ना। This is one minus iota and this is two plus three iota. Confident? A and B given, is it okay? Same length ऊपर, ये हो गया एक पेयर सी डी और दूसरा pair C dash D dash. Confirm? एक पिक्चर ऊपर और एक पिक्चर नीचे। आपको मन करे तो डॉटेड लाइन भी दे सकते हैं और एकदम मन से बोलिएगा, ये है 90 डिग्री, ये है 90 डिग्री। एक पिक्चर बनाएँगे, दूसरा अपने आप अंडरस्टूड होगा। Direction is anti clockwise, direction is clockwise. लिख दें ए सी, एंगल तो पता ही है 90 डिग्री, वो भी लिखना पड़ेगा 90 90। बोलिए with respect to 1 minus iota what is this complex number? 1, ठीक है ना, 2 माइनस 1 किए है, plus 4 iota. Are you happy? अभी यही रुके हुए हैं।
ठीक है ना? अगर ये वन प्लस फोर आयोटा है तो ये कौन होगा? Minus one minus four iota. इतना पता है ना कि अगर ये ए वेक्टर है तो ये माइनस ए वेक्टर। चलिए ना, शुरुआती दिनों में थोड़ा सा वेक्टर की दुनिया में भी गोता लगवा दे, कोई कष्ट ना हो। ओके, घटाए ना, ठीक, दो में से एक गया एक, तीन माइनस माइनस वन चार, कोई ट्रबल? ये क्या है? With respect to this it is this. फिर बोलिएगा with respect to this this is this.
Repeat.
With respect to मत छोड़िए, सारा कंसेप्ट करवाए हुए हैं अभी। जैसे इसको रोटेट करेंगे 90 डिग्री से, ये एंगल है anti clockwise, then with respect to this, यानी विथ रिस्पेक्ट टू, अब जुटेगा, ये कंसेप्ट आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। With respect to this, this is 1 plus 4 iota into e to the power iota pi by two. नहीं लिखे आयोटा लिख दें, नहीं लिखी देते हैं, छोड़िए, अभी रिस्क नहीं लेना है, नहीं तो हम तो सीधा आयोटा लिखने के चक्कर में थे। तो जब तक लिखेंगे ज्यादा और अच्छा एहसास होगा। धीरे धीरे देखिए आपका स्पीड अपने आप बढ़ने लगेगा। ओके, कोई दिक्कत? और ऐसा लिखते ही इसको लिखने का मन करेगा कि this is 1 minus iota plus 1 plus, कुछ नहीं करें, कॉपी पेस्ट, और इतना कॉपी पेस्ट होगा कि केवल कॉपी ही पेस्ट होता रह जाएगा। देखिएगा, आप पूछिए अगले में क्यों बोले इस तरह का बात, क्योंकि अगर मैं इतना हूँ तो ये कितना है मेरा निगेटिव, और इस बार पाइवट क्या बनेगा दिस, और एंगल क्या हो जाएगा उसका एंटी था तो इसका क्लॉक। देखिए कितना आराम से लिख रहे हैं, सही में कह रहे हैं कि जबरदस्त कॉपी पेस्ट होगा। 2 plus 3 iota plus same thing with minus sign, कोई दिमाग नहीं खर्च करना है, into e to the power minus iota pi by two. बस एक में आप मेहनत कीजिए ना, बाकी सब अपने आप लिखा जाएगा तीनों। आप पूछिए ये कॉन्फिडेंस से क्यों लिख रहे हैं, अगर इसके रिस्पेक्ट में मैं इतना हूँ तो इसके रिस्पेक्ट में क्या होगा, मैं निगेटिव, निगेटिव उसका भाई, इधर के बजाय इधर जाएँगे सीधा निगेटिव। तभी तो अभी लिखे थे ए वेक्टर का minus A vector, no tension at all, ठीक है ना, कोई दिक्कत? बाद में तो आपको लगेगा सब तो कुछ है ही नहीं, खटखट बनने लगेगा।
और उसके बाद इधर आए तो क्या, तो यहाँ जो माइनस था उसके जगह plus. This time your pivot is 2 plus 3 iota and this plus minus, वो तो जितनी अच्छी फीलिंग आएगी ना शुरुआत में उतना ही आगे फायदा होगा। E to the power iota pi by 2, game over. C D C dash D dash सब टनाटन। अल्लाह देखिए 1 प्लस 4 आयोटा, ये क्या करते हैं वही रिपीट बताइए। Z two minus Z one, इससे इसको घटाइए ना, 2 प्लस 3 आयोटा लीजिए, तो उतना देर तक क्या समझे फिर जब यही रिपीट करने का रहे हैं। That is equal to 1 plus 4 iota. Z one के रिस्पेक्ट में Z two 1 plus 4 iota, तो जेड टू के रिस्पेक्ट में Z one 1 plus 4 iota का निगेटिव, एकदम ये होना चाहिए कॉन्फिडेंस। ओके, धीरे धीरे देखिए हर बार एक नया नया चीज लाने का प्रयास किए हैं, एक ही बार में सब चीज नया बता दीजिए तो गड़बड़ हो जाएगा, लेकिन धीरे धीरे जितना भी चीज है सब आना शुरू हो जाए तब न मजा है। कोई तकलीफ ठीक है ना, एक ही बार में सब आ जाए तो सजा भी हो जाता है। ओके है अब Z two minus Z one है, ठीक। अब कैलकुलेशन की बात कौन है, वन आयोटा, आयोटा से गुना करने में देर लगता है, उसमें भी मुश्किल होगा। कैलकुलेशन हम तो चाह भी नहीं रहे, बस इतना बहुत है। रही बात फर्दर काम करने की, तो दिस इज आयोटा, वो जितना देर लिखा रहेगा उतना अच्छा कंसेप्ट लगेगा। What about this? Minus iota. What about this? Iota. And what about this? Minus iota. Okay, हाँ बोलिए, टेंशन है कुछ? ठीक है ना? कैलकुलेशन छोड़ दें, विश्वास पे कौन सा काम है, जानबूझ के छोड़ रहे हैं। माइनस माइनस प्लस हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ठीक है ना, हो जाएगा ना। कोई टेंशन कंसेप्ट का है तो बोल दीजिए।
अब आइए थोड़ा सा मॉडुलस और एम्पलीट्यूड को भी खुशी दें, ठीक है ना। जो शुरू में आया था बेचारा उसको अभी कुछ मिला ही नहीं है खुशी थोड़ा भी, इन लोग तो खुश होता जा रहा है उसका यूज कर करके। If Z I is equal to R I into e to the power iota theta I, अरे बाप रे, दोनों आई में लड़ाई हो जाएगा क्या? देखिए दोनों आई लड़ भी सकता है, तो आई को चुपके से जे बना दीजिए, ठीक है ना। Where R J obviously that is modulus of Z J, या और चमत्कार करके लिखे कि भाई if Z one Z two Z N are complex numbers, या जेड कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, ये ठीक है, ठीक लगने लगा है ना इतना। And theta J is amplitude of Z I. Notations वगैरह से दोस्ती, हेडिंग नहीं देंगे पहले तो भाई चीजें साफ सुथरी हो जाए। और एक्सपोनेंशियल कहता है ना, ई का पावर ए इंटू ई का पावर बी, ई का पावर ए प्लस बी, ठीक। E to the power A upon e to the power B, e to the power A minus B. तो यहाँ मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन तो हिट हो गया, और वो एक्सपोनेंशियल के चक्कर में, ठीक है ना। Then Z1, Z2, so on Zn, that is equal to R1, R2, Rn into e to the power iota theta 1 plus theta 2 plus 1 theta n. Are you happy? कोई दिक्कत? गुणा कर दिए। अब ये सभी पूछेगा कि R1 into this into R1 into this, सारे R1 को एक साथ गैदर कर दिए, R1 R2 Rn को। खुश है ना, एकदम साफ सुथरा। यानी आपका जो प्रोडक्ट जो कॉम्प्लेक्स नंबर देगा उसकी वैल्यू इतनी आएगी। And this implies that modulus of Z1 into Z2 into Zn, that is R1 into Y. अगर पूछना है तो पूछ लीजिए, मुझे तो लग रहा है कि ऑब्वियस लगना चाहिए।
And amplitude of z1 into z2 into zn is equal to theta 1 plus, that is amplitude of z1 plus amplitude of z2 plus so on amplitude of zn. सबों के एम्पलीट्यूड्स का सम। एनी डाउट? कुछ नहीं, साफ सुथरा है। अब उसी को इंग्लिश लिखने वाले क्या लिखेंगे? Z one, Z two, Z N are n complex numbers, then Z1, Z2, Zn का mod is product of the mod of each Zi and amplitude of their product is sum of their amplitudes. कोई ट्रबल? बट हाउ, उसमें कोई दिक्कत होना तो नहीं चाहिए। आप देख लीजिए, पहले एक्सप्लेनेशन, बाद में मन करे तो दो लाइन इंग्लिश, और ना मन करे तो वो भी नहीं। मैथ तो ठीक हो गया ना कम से कम। ओके, कोई ट्रबल? मिटा दें। एंड उसी में continue, Z1 by Z2, if Z2 is non-zero, then this will be equal to R1 by R2 into e to the power iota theta 1 minus theta 2. अब सारे n को एक साथ कैसे करी करे, कुछ ऊपर रहो कुछ नीचे रहो, तो कहता है वन बाई वन कर लीजिए, सबका काम हो जाएगा। उसी में कंटिन्यू कर दिए जो साफ सुथरा लगे तो। तो यहाँ से क्या मिल गया, जेड वन इंटू, ये है कि अगर नॉन जीरो है तभी तो डिवीजन कीजिएगा, जीरो से भी डिवाइड कर दीजिएगा, नहीं ना। तो Z one by Z two का मॉड क्या मिल गया, R one by R two. R one किसका मॉड है, जेड वन का, आर टू किसका मॉड है, जेड टू का। और Z one by Z two का amplitude theta one minus theta two. तो ये सब तो शायद बहुत सिंपल है, क्या कोई दिक्कत? इंप्लाइज, ठीक है ना। Number one, Z one by Z two का mod equals to R one by R two, that is And second, amplitude of z1 by z2, that is theta 1 minus theta 2, which is amplitude of z1 minus amplitude of z2. कोई ट्रबल, कोई दिक्कत, ठीक है ना? तो गुणा और भाग तो खुश हो गया कि हम लोग तो खुश हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर्स को आप मल्टीप्लाई करेंगे, ऐड करेंगे, खटाखट आप बता दिए, ठीक है ना, क्या रिलेशन होगा प्रोडक्ट और डिवीजन का। जोड़ और घटाव कहाँ जाएगा? अलजेब्रा ऑफ मॉडुलस या अलजेब्रा ऑफ एम्पलीट्यूड में प्लस और माइनस अलग उछल रहा है। लेकिन हाँ, ये दोनों ठीक है ना, ये तो बहुत सिंपल है। इसके ऊपर भी पहले एक आध क्वेश्चन हो जाए, हो जाए, बोलिए ना। हाँ चाहे ना, हाँ, ठीक है,
Yes sir, yes sir.
सर
हाँ
एक बार मैसेज देखिए सर।
हाँ बोलिए। मैसेज में क्या हो गया? तो आंसर भेजा हुआ है।
नहीं सर, मैं भेजा हूँ, देख लीजिए।
हाँ बोलिए, हाँ बोलिए, कोई दिक्कत कहाँ पे, किसमें कोई दिक्कत कहीं पे?
नहीं सर, अभी नहीं है, लेकिन बोल रहे थे तो आपको बता दिए।
हाँ बोलिए ना, कहाँ कोई दिक्कत है तो, तो बताते रहिएगा किस स्टेप पे जो है। ठीक है ना, यहाँ तक आ गए?
हाँ अभी ये ठीक है सर।
इसके पहले भी कुछ गया क्या?
पता नहीं सर, लेकिन बोले थे तो आपको अभी बोल दी।
अरे बोले थे आवाज नहीं आया, लेकिन
हाँ सर।
आवाज आ रहा था आपको, आ गया था?
हाँ सर, मुझे आया था, मैसेज आया था सर, इसलिए आपको बता दी।
अच्छा ठीक है, ठीक। कोई ट्रबल?
सर क्वेश्चन कराते वक्त स्पीड को थोड़ा स्लो कर दीजिएगा और राइटिंग को,
अच्छा ठीक, हाँ तो बोल दिया कीजिएगा जिस जगह पे हो।
क्योंकि सर कंप्लीट मतलब समझते वक्त लिखा नहीं जाता, लिखते वक्त समझ नहीं पाते।
ठीक ठीक, कोई नहीं। आइए लिखिए।
If z is equal to 1 plus iota into 1 minus root 3 iota upon root 3 plus iota into 1 minus iota, then modulus of z is equal to fill in the blanks, and second amplitude of z is equal to fill in the blanks. जहां कुछ अटक जाए बोलना है। लिख लिए। अब चार चार कॉम्प्लेक्स नंबर हैं, ऊपर दो और नीचे दो, और अभी अभी प्रॉपर्टी पढ़ के आए हैं, ठीक है ना, तो गुणा करने की कोई जरूरत नहीं है। Mod z will be mod this into mod this into mod this into mod this. कोई दिक्कत? देख लीजिए खूब आराम से। तो बोलिए z का modulus, modulus of 1 plus iota, चलिए पहले आयोटा ही लिखा गया, कोई दिक्कत तो नहीं ना। 1 minus root three iota divided by modulus of, कोई ट्रबल? कौन सी प्रॉपर्टी है? प्रोडक्ट इज, ठीक है ना, modulus is distributive over product and division. चाहे अलग अलग मॉडुलस लगाइए या इकट्ठा मॉडुलस निकालिए, बात बराबर है। तो इसमें क्या फायदा हुआ जानते हैं? गुणा करने की जरूरत है ही नहीं। बोलिए 1 प्लस आयोटा का मॉडुलस,
Under root two,
इसका मॉडुलस
root four, two,
है, हाँ ठीक है, रूट फोर का मतलब 2, इसका 2 और इसका कैंसिल होकर 1, यहां तक पहुंच गए।
two root two, root two, one.
कोई ट्रबल? सबका अलग अलग मॉडुलस निकालें, ठीक है ना। अब जरा एम्पलीट्यूड की बात करें, मॉडुलस में सारे लोग कंफर्टेबल, कोई दिक्कत?
Amplitude of Z बोलिएगा, जो प्रोडक्ट में होगा उसका प्लस और जो डिवीजन में होगा उसका कोई आपत्ति।
माइनस।
होशियार बच्चे का क्या काम है? किसी एक प्रिंसिपल रेंज में निकालना चारों का वैल्यू। कौन सा रेंज आपको सूट करेगा? जल्दी बोलिए, कौन सा रेंज आपको ज्यादा अच्छा फीलिंग देता है? एकदम लगता है मेरी आंख के सामने है थीटा, किसका? जीरो से नाइन्टी के बीच का। इधर पाई माइनस थीटा, कहता है कि थीटा और चलते तो पाई हो जाते। इधर पाई से थीटा आगे निकल गया, इधर कहता है कि काश थीटा और चलते तो टू पाई हो जाते। वो एक फीलिंग मन में छोड़कर जाए, ठीक है ना। इसलिए कह रहे हैं कि जीरो से टू पाई आपको ज्यादा सूट करेगा। जो एडजस्टमेंट करना है उसके ऊपर करते रहिए, वो आपको एक अच्छा फीलिंग देगा। बोलिए इसकी क्वाड्रेंट क्या है? दोनों पॉजिटिव, इसका मतलब फर्स्ट। ये आपको अच्छा लगना चाहिए। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका tan inverse y by x क्या हो गया? वन बाई वन। डर से देखिए ये भी लिख दिए। मैग्नीट्यूड केवल लिखना है और क्वाड्रेंट पहचानना है। क्या पहचानना है? क्वाड्रेंट। पहले वाले की वैल्यू कितनी आई? Pi by four. Any doubt? This is equal to pi by four plus x positive y negative, किस क्वाड्रेंट में? फोर्थ।
फोर्थ क्वाड्रेंट से
हाँ, तो tan inverse root three by one, that is pi by three, ठीक है ना।
pi by three.
और फोर्थ क्वाड्रेंट में होने का मतलब हाँ two pi minus pi by three. Very good. सबका डेटा एक ही रखे, नहीं तो पटांग हरकत किए तो बर्बाद हो जाइएगा। सबको जीरो से टू पाई में लिखिए। पहला दूसरा हो गया सेटल्ड, क्वाड्रेंट पहचानना आ गया। देखिए ना, सब आदत डाल लीजिए, आदत डाल ही लीजिए इन सब चीजों की। अच्छी आदत शुरू में पड़ गई, बहुत फायदा होगा आगे। माइनस इसका क्वाड्रेंट फर्स्ट, दोनों positive, plus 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 plus, तो यहां पे one by root three, that is pi by six.
तो यहाँ माइनस पाई बाई सिक्स, फिर माइनस इसका क्वाड्रेंट फोर्थ। एक आध में बदलना चाहिए था, अभी भी हमको लालच आ रहा है कि उसको बदल के माइनस वन प्लस आयोटा करते हैं, क्या कहते हैं, नहीं तो दो ही क्वाड्रेंट खुश है, तो दो ही क्वाड्रेंट खुश चल रहा है अभी।
हाँ सर।
तो ये भी बात यहाँ अलग है कि अगर मैं कर भी दूँ माइनस वन प्लस आयोटा, तो जिनको मन करेगा माइनस वन कॉमन ले लेंगे, हम माइनस वन का अलग से बना देंगे कि माइनस वन भी कॉम्प्लेक्स नंबर है, और नीचे रखे चाहे ऊपर रखे और उसका एम्पलीट्यूड पाई, माइनस वन का एम्पलीट्यूड पाई। तो दिक्कत वैसा खास नहीं है कि किसका माइनस छोड़ दिए किसको प्लस लेते तो ज्यादा मजा आता, ठीक है ना। ये दोनों भी आता है डील करने तो बहुत आ रहा है। अगर थर्ड क्वाड्रेंट में ही रहता, दोनों माइनस रहता, माइनस कॉमन ले लेते। अब माइनस वन का एम्पलीट्यूड, माइनस वन का एम्पलीट्यूड पाई।
सर ये सेकंड वाला पीक है।
हाँ वो बोलिए, पूछ रहे हैं ना अभी, हम पूछ रहे हैं पहले, माइनस वन का एम्पलीट्यूड पाई, मॉडुलस वन, ठीक, कुछ नहीं हो तो पिक्चर बना देगा बच्चा, माइनस वन इधर है, देखिए ना कितना एंगल बनाया है, pi. Okay, this point is minus one, are you happy? या माइनस वन का और तगड़ा परिचय दे, minus one means minus one plus iota into zero, minus one is minus one plus iota into zero.
sir second का एम्पलीट्यूड
कोई दिक्कत? क्या सेकेंड, सेकेंड क्या, कौन सा क्वाड्रेंट है? X positive Y negative, X positive Y negative, X positive Y negative, बोलिए, यानी उधर बोलने दीजिए, बोलिए
सर
फोर्थ में, फोर्थ,
कि प्लस प्लस लिखो, फिर थर्ड, जब सेकंड बोलते हैं तो कहते हैं थर्ड,
सर थर्ड
fourth, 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 sorry sorry, second, second sir.
हाँ सेकंड ही तो बता रहे हैं, फिर सेकंड ही ना बताए, X positive Y negative, fourth quadrant. तो फोर्थ क्वाड्रेंट में tan inverse modulus of Y upon modulus of X का जो निकलेगा पाई बाई थ्री, उसको टू पाई से घटाएँगे।
fourth fourth
फोर्थ में, फोर्थ तो अभी हम भरे भी नहीं है, फोर्थ में कौन सा क्वाड्रेंट? फोर्थ।
मतलब सेकंड वाले क्वाड्रेंट फोर्थ है ना?
कभी सेकंड कहते हैं कभी फोर्थ कहते हैं।
हाँ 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 हाँ।
सेकंड वाले का भी फोर्थ है, फोर्थ वाले का भी फोर्थ क्वाड्रेंट है, फर्स्ट और थर्ड का फर्स्ट क्वाड्रेंट। अब है मत बोलिए, क्यों है वो ठीक है कि नहीं, फर्स्ट क्वाड्रेंट फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट लॉजिकली बोल पा रहे हैं कि नहीं ये देखना है, केवल बोलने से कोई फायदा नहीं है। हाउ, वाई, ठीक है ना। अब यहाँ पे tan inverse one by one that is pi by four, fourth quadrant के चलते टू पाई माइनस Are you happy? Two pi two pi cancel, pi by four minus minus में पहुंच गया है प्लस, तो 90 डिग्री, अ, पाई बाई फोर, हाँ ठीक है, 90 डिग्री हो गया दोनों मिलाकर। अब माइनस भी क्या हो गया ना, मजा आ गया ये तो जीरो।
जीरो सर।
ये तो जीरो आ गया है सर।
वाह, अच्छा तो है, खुशी की बात है। जीरो आने का मतलब ठीक है ना, कोई ट्रबल? जीरो आने का मतलब हो गया कहां पे होंगे, इस पॉइंट पे होंगे,
सर रेडमी जी का माइक ऑन है।
क्योंकि मेरा मॉडुलस वन है, एम्पलीट्यूड जीरो है, तो positive direction of x axis के साथ कितना एंगल बनाएंगे, zero degree. Zero degree angle बनाने का मतलब बिल्कुल वहीं पे पड़े हुए। ओके, कोई दिक्कत? चलिए, so this is equal to zero. ये भी आपका अच्छा संजोग है कि मिल गया जीरो। कोई तकलीफ कैलकुलेशन में, कोई दिक्कत? और हम तो चाहते थे कि मॉडुलस और एम्पलीट्यूड थोड़ा खुश हो जाए, ठीक है ना? कोई दिक्कत? आ जाइए, अभी ठीक है ना, मिटा दें?
सर जीरो नहीं आ रहा है।
अल्लाह, जीरो नहीं आ रहा है तो हम क्या करें, अभी तो जीरो आया था तो कुछ बोले नहीं, ठीक है ना। देखिए दिस माइनस दिस प्लस, ये दोनों का सम साठ और तीस नब्बे, और ये दोनों का सम नब्बे।
जीरो ही आ रहा है सर।
अब बताइए जोड़ने में भी टेंशन। मैं अभी मिटाने जा रहे थे तो एक बोल दिए कि जीरो नहीं आ रहा है, जीरो तो साथ साथ आ रहा है, तो अच्छा है कि मिटा नहीं है अभी। कोई ट्रबल? तो एम्पलीट्यूड की वैल्यू क्या लिख के जाएंगे, zero plus two k pi, where k belongs to integer. Capital A M P पूछता तो जीरो लिखते, छोटा ए एम पी पूछे थे तो जीरो जैसे ही आया तो खैर ये तो विश्वास है कि टू के पाई तो जरूर जोड़ेंगे, जनरल आंसर ना दे दें।
कोई ट्रबल? लिखिए। एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन बहुत ही सिंपल है, ठीक है ना। अब जरा एडिशन की बात कर ले, ठीक है ना। मतलब एडिशन लिखाने नहीं जा रहे, उसके मॉडुलस की बात करने जा रहे हैं। क्या लिख दे? मॉडुलस ऑफ एडिशन, एडिशन चल जाएगा? बोलिए चलेगा तब ठीक है। तो इस बार तो पहले डर से लिख देते हैं, Z1 and Z2 are two complex number, then Z1 plus Z2 mod is less than or equal to, ठीक है ना, गुणा भाग को कोई टेंशन नहीं। सब्ट्रैक्शन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है ना, बस एक ही चीज लिखेंगे, Z1 minus Z2 का mod that is greater than or equal to mod of mod Z1 minus mod Z2। चलिए इस बार झमेला ही खत्म कर दे रहे हैं, पहले ही लिख दे रहे हैं, ठीक है ना। वेक्टर कितना खुश हो रहा होगा कि मेरा लगता है पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन आएगा। बोले हम लोग भी वेक्टर साहब को कि आप और हम लोग दोनों सेम ही हैं, घबराइए नहीं, ठीक। कोई ट्रबल?
सर ये प्रूफ कैसे होता है?
हाँ होता है, दे रहे हैं, लीजिए। अच्छा आप क्या सोचे कि भाग गया देकर, बीच में छूट जाए चाहे कुछ हो जाए तो उसके चलते हम पहले ही लिख दिए, जबकि हम पहले लिखते नहीं हैं, पहले तो हम प्रूफ ही करते हैं उसके बाद लिखते हैं। इस बार पहले लिख दिए डर से। आइए ठीक है ना? ये देखिए, this is complex number Z one. कोई ट्रबल? ये अगर O है, ये अगर P है, तो OP क्या होगा? OP vector is mod Z one. Are you happy? अब इसी डायरेक्शन में मुझे Z2 लेना है। बोलिए Z1 से बड़ा मैग्नीट्यूड का ले कि छोटा का? जो बोलिएगा सो छोटा ले ले, ठीक है। माना कि this point OQ represent your complex number Z2, same direction, okay, ठीक, फिर रुक गए हम। तो अगर Z2 R2 into e to the power iota theta, then Z1 is, ठीक है ना, R1 into e to the power iota theta, theta same रह गया। अगर दोनों सेम डायरेक्शन में है देन थीटा इज सेम। अभी ना सिखाए थे मैग्निफिकेशन स्केलिंग में, सिखाए थे ना। अच्छा, उनका फॉर्मल नाम जानबूझ के नहीं लिखे हैं क्योंकि फॉर्मल नाम लिखाता है कन्फॉर्मल मैपिंग में, इसलिए उसके लिए छोड़ दिए, नहीं तो गुस्सा जाता। लेकिन यूज तो अभी से करना है हमें, ठीक। देख लीजिए, खुश है ना? अब अगर पिक्चर बात कर रही है, फिर उसके बाद दोबारा मत कहिए कुछ गड़बड़ हो गया। Z1 plus Z2 का मतलब क्या हो गया? R1 plus R2 into e to the power iota theta. Are you happy? क्योंकि दोनों का थीटा सेम है। और R1 कौन है? बोलिए R1 कौन है? इतना दोस्ती आज हुआ है कि नहीं? Mod Z1, R2 mod Z2। अब बिना लिखे हुए बात करना है। So in this case Z1 plus Z2 का mod that is R1 plus R2 बराबर mod Z1 plus mod Z2। This is case one, ठीक है ना। और मेरी बात पिक्चर से होगी, यहां पिक्चर से किया हुआ बात ज्यादा अच्छा है। Proof, if Z1 and Z2 are in same direction. Direction भी खराब लगता है, पूछ लीजिए डायरेक्शन किसको कहते हैं। हम तो यहां तक कि नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट भी बोलने के लिए तैयार हैं, 30 डिग्री नॉर्थ ऑफ ईस्ट भी बोलने के लिए तैयार हैं। In same direction. Are you happy? अगर Z1 Z2 same direction में है तो Z1 plus Z2 का mod mod Z1 plus mod Z2 होगा। और मैंने दावा क्या किया है, या तो बराबर होगा या लेस देन और इक्वल टू होगा। ओके, कोई दिक्कत?
ठीक है ना? एक पिक्चर संपन्न हुआ, हो गया ना?
रेस मत करना।
हाँ नहीं कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, घबराइए नहीं। आप केवल जितना टाइम लेना है ले लीजिए, बीच में कोई दिक्कत नहीं, उतना टाइम थोड़ा आगे बढ़ा दीजिएगा बस, उसके बाद कोई टेंशन नहीं है। इरेज करने आप पांच क्या पचास मिनट तक बोलिएगा, छोड़ देंगे, एकदम टेंशन फ्री। अब पिक्चर अच्छा बात कर रहा है, इंग्लिश हम लिखाते ना कि कोलिनियर है तो ये है वो है सेम डायरेक्शन, उतना मजा नहीं आएगा जितना अच्छा पिक्चर बात करेगा। अगर उसी लाइन पे अपोजिट डायरेक्शन में हो गया, दूसरा केस कर दें, केस वन हो गया। अगर ये इसी डायरेक्शन में इधर आ गया क्यू, ठीक, और इसका नाम पड़ गया जेड टू, ठीक है ना। आपसे अब हम बात करेंगे, अगर इसका मॉडुलस आर टू है तो इसका एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, इसकी एम्पलीट्यूड क्या होगी, लिखिए उधर, बोलिए, theta plus pi, theta plus pi, ठीक है ना। जो ये अगर थीटा ये बनाया तो इधर थीटा प्लस पाई, यानी इसको हम लोग लिखेंगे minus R two into e to the power iota theta. कैसा रहा? बुरा लगा तो बोलिएगा, आप ये भी बोलिएगा तो मैं लिख दूंगा R two is modulus of Z two, क्योंकि यहां लिखा था theta plus pi R two के साथ, और ई का पावर आयोटा पाई क्या आ जाएगा, माइनस वन। आदत पड़ी कि नहीं पड़ी? ये सब चीज की आदत इतनी मजबूत कर देना है शुरू में कि आगे टेंशन ना हो। ई का power iota pi is minus one. Amplitude बेशक इसका प्लस पाई है, लेकिन उसको मैं एक झटके में लिखा। ये सब हम आपसे इजाजत चाह रहे हैं, इजाजत है, हम तो लिख दिए थे, फिर हम वापस बैक ट्रैक कर गए, ठीक है ना। मतलब उसी लाइन पे अपोजिट डायरेक्शन में आ गया, ठीक है ना। और आपको पता है ना, कोई भी तीन पॉइंट अगर प्लेन में लेंगे तो या तो एक लाइन पे होगा या नॉन कोलिनियर होगा। नॉन कोलिनियर होगा तो ट्रायंगल बना लेगा। क्या बना लेगा? ट्रायंगल। हो गया, देख लीजिए ना, ये सब आदत पड़ जाएगी। अगर ऐसा सिचुएशन है then what is Z one plus Z two, this, और mod Z one plus Z two क्या आएगा, अगर बता दिए तो मजा आ जाएगा। That is equal to R one.
मॉड पूछिए क्यों? क्योंकि अगर are to बड़ा हो गया, यहाँ माइनस लग गया, ठीक है ना, ये निगेटिव आ गया, तो magnitude R two minus R one देगा और वो माइनस जाके वहाँ प्लस पाई बाई फोर बन जाएगा, फिर रिजल्टेंट पीछे की ओर आ जाएगा। इसी माइनस का आदत हमें बनवाना है, चिंता हमको नहीं है। आप सीखिए ना कितना आराम से सीखते हैं, जब तक पिक्चर से दोस्ती ना हो जाए आप सीखते रहिए, टेंशन मत लीजिए। और हमसे अच्छी बात पिक्चर करेगा। इफ दिस आर इन कौन डायरेक्शन लिखे बोलिए? वेरी गुड, चलिए इतना तो पता चल गया, अपोजिट डायरेक्शन। देन इसकी वैल्यू इतना, सीधे मत लिख दीजिएगा R one minus R two, कहीं are to बड़ा हो गया तो निगेटिव आएगा, तो मॉडुलस तो R two minus R one ही रहेगा, वो जो है निगेटिव कहाँ एडजस्ट होगा? एम्पलीट्यूड में। क्या बन जाएगा? थीटा प्लस बोलिए पाई। कोई दिक्कत? देख लीजिए, आराम से देख लीजिए। अब अगर ये इतना हो गया तो यहाँ तो रियल की दुनिया से लिखें, this is less than और इक्वल टू, ठीक है ना, R one plus R two. Okay, यानी मुझे तो यही साबित करना था, Z one plus Z two का mod is less than और इक्वल टू दिस। हालाँकि यहाँ इतना बुरा हाल है कि this is even smaller than mod Z one and smaller than mod Z two, ठीक है ना, फिर भी हम इतना सम्मान दे रहे हैं क्योंकि मेरा थ्योरम स्टैब्लिश हो जाए। ओके, और अगर, ठीक है ना, देख लीजिए सेम लाइन पे नहीं है, मतलब ओपी वेक्टर और ओक्यू वेक्टर एक ही लाइन पे नहीं है, आगे या पीछे, तो इसका क्या मीनिंग है कि these three points will form a triangle, ठीक है ना। और जैसे ट्रायंगुलर शेप बनने लगा, इसको थोड़ा सा और एक डायमेंशन एक्सटेंड करके, मतलब एक और भुजा बनाकर पैरेललोग्राम बना देते हैं। और आइए ना बनाते हैं आपके सामने, लेकिन उसके लिए शर्त यही है कि दोनों एक लाइन पे ना हो। अब दो भुजा एक लाइन पे होगा तो कहाँ से बनाएँगे पैरेललोग्राम? ट्रायंगुलर टाइप का पॉइंट होना चाहिए, ओके, नॉन कोलिनियर बिंदु होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? नॉन कोलिनियर, तब इसको adjacent sides of parallelogram treat कर सकते हैं। करें तीसरा केस, अच्छा, आपका टाइम हो गया। <laughs>
सर आर टू क्वाड्रेंट में लाई करेगा ना?
हाँ, ल आर टू,
थर्ड क्वाड्रेंट में, सेकंड केस में अपोजिट।
अरे आर टू तो पॉजिटिव है, थर्ड क्वाड्रेंट के चक्कर में पाई लग गया ना यहाँ, थर्ड क्वाड्रेंट में पाई प्लस थीटा लिखे है ना आज, ठीक है ना।
तीसरा केस
पिक्चर मत रब करना, पिक्चर मत कर रब करना सर।
कितनी छोटी
एक सेकंड रुक जाओ।
नहीं, उधर रोक लिए पिक्चर मिटाने के लिए, मिटाते मिटाते रुक जाना पड़ा। हाँ ठीक है ना, कोई दिक्कत? अब मिटा दें।
Yes sir.
हम्म, अब आइए इधर देखिए। नाउ ओ पी ये है जेड वन, ओ क्यू ये क्या लिए हैं, सेम लाइन पे ना एक तरफ है ना अपोजिट, मतलब ये तीनों पॉइंट नॉन कोलिनियर है। तब हम लोग इसको दो एडजेसेंट साइड्स ऑफ पैरेललोग्राम लेते हुए एक पैरेललोग्राम का कंस्ट्रक्शन कर दिए। किसका कंस्ट्रक्शन कर दिए? पैरेललोग्राम का। ओके, पैरेललोग्राम में ये दोनों भुजाएँ बराबर, these two sides are equal and they are parallel. अगर पैरेलल है तो इसका मतलब अगर ये Z2 को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना, तो ये भी Z2 को रिप्रेजेंट करेगा। यानी ये जो PR वेक्टर है that is equal to OQ vector. अच्छा Z2 लिखा है, Z2 ही है वो, OQ vector and that is Z2। Are you happy? इसके रेस्पेक्ट में देख रहे हैं इसको, तब लिख रहे हैं PQ वेक्टर। शायद ये भी आदत पड़ने लगी होगी, पड़ रही है ना, देख लीजिए, आदत की बात है, आदत आ रही है धीरे धीरे मन में। ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल सेम लेंथ, ठीक है ना, ये ओरिजिन से इनिशिएट हो रहा है, ये P से इनिशिएट हो रहा है। So PR vector and OQ vector they are same and both are hence Z2। तो अगर ये Z1 ये Z2, तो इसका मतलब है कि वेक्टर वाइज अगर देखें then this vector is Z1 plus Z2।
Z one plus two.
और उसके बाद नॉन कोलिनियर होने का सबसे बड़ा फायदा बाय ट्रायंगल इनइक्वालिटी, उसमें जानते हैं ना, त्रिभुज के किसी दो भुजाओं के, ठीक है ना, लंबाई का योग तीसरी भुजा से बड़ी होती है। Sum of the length of the sides of, ठीक है ना, sum of the length of two sides of a triangle is greater than the length of the third side. तो सब क्या बताएँ, सब बताइए ना, ट्रायंगल थोड़े पढ़ाने का दिन है अभी, फिर भी एकदम कॉन्फिडेंस रहना चाहिए। And what is this length? Mod Z1. What is this length? Mod Z2. And what is this length?
जब मन करे वेक्टर का यूज कर लीजिए, जब मन करे तो कोऑर्डिनेट का यूज कर लीजिए, जब मन करे तो कॉम्प्लेक्स का यूज कर लीजिए, कॉम्प्लेक्स में भी जब मन करे तो कार्टेशियन और जब मन करे तो पोलर। आप खुद डिसाइड कर लेंगे कि कब कौन सा ज्यादा आसान है। आपके सारे रास्ते खुले होने चाहिए शुरुआत में। ओके, सो कुछ नहीं, सारा बात picture. If Z1 and Z2 are non-collinear, collinear का दोनों केस कर दिए थे आगे पीछे, then by दो चीज आप इसको बोल सकते हैं, parallelogram law of addition. Parallelogram law इसलिए बोला गया क्योंकि मैंने पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट किया, और by triangle inequality, whatever you want to wish. Z1 plus Z2 का mod is strictly less than mod Z1 plus mod Z2, यानी लेस देन और इक्वल टू तो सेटिस्फाई हो ही गया। कोई ट्रबल और कुछ हो सकता है, या तो आप कोलिनियर रहेंगे या नॉन कोलिनियर। कोलिनियर भी रहेंगे तो सेम डायरेक्शन या अपोजिट डायरेक्शन, सब कुछ दिखा दिए। और दिखाने का मकसद है कि अगर वो सब चीजें ठोस होने लगा ना, फिर तो मजा आ जाएगा, पूरा कमांड हो जाएगा, कब क्या लिखना है, कब क्या करना है, एक एक बात साफ सुथरा होने लगेगा। ठीक है ना, कोई ट्रबल?
सर नॉन कोलिनियर के बाद क्या लाइन है?
अल्लाह, अभी नॉन कोलिनियर के बाद पूछ रहे हैं, ये है ना केस, आइए then बाई, हमें लगा कि जो है केस ही पूरा तो नहीं पूछ रहे हैं। If Z1 and Z2 are non-collinear, then by parallelogram law of addition, जो आपका वेक्टर में चलता था, ठीक है ना, और by triangle inequality, triangle inequality का यहाँ इस्तेमाल किया है।
हाँ इसी। ओके।
Sum of the length of these two sides is greater than length of the third side. Okay, और ज्यादा बोलिए तो फॉर्मूला भी बता देंगे, A square plus B square plus two A B into cos C. बोले क्या? ठीक है ना, कोसाइन फॉर्मूला ठीक है ना? आइए, कोई ट्रबल? हाँ, क्या हुआ? जा, अभी तो कुछ बताए भी नहीं है, अभी तो हल्की हल्की बात सब चल रही है। अच्छा, सब टाटा बाय बाय उधर भी करने लग गए पहले दिन ढेर। ठीक, कोई बात नहीं, चलिए चलिए, अभी तो वार्म अप हो लीजिए फिर। कोई ट्रबल है यहाँ तक? अभी तो लेकिन माइनस का प्रूफ छूट गया, कल होगा, कल ही होगा ना? ठीक, कोई कोई दिक्कत नहीं है, सोचते हुए आइएगा, कल वहीं से पिकअप पकड़ेंगे।
नहीं, हम आउट नहीं हुए, इधर सब आउट कर दिए, क्या कहें, हम अंपायर से दोस्ती करके बेईमानी कर लिए हैं।
लाइट का प्रॉब्लम है सर।
सर एक क्वेश्चन है।
हाँ क्या कर, कोई दिक्कत?
सर क्वेश्चन है। सर एक क्वेश्चन है।
अंपायर आप ही लोग ना हैं। हाँ बोलिए, हाँ बोलिए ना, बोलिए।
हाँ सर, वो वाणिज्य गणित वाले होते हैं ना सर, वो वाला था, उसमें सॉल्यूशन नेचुरल चाहिए। उसमें इस तरह से क्वेश्चन दे रखा है कि क- कुछ एक कोई भी एक प्रोडक्ट है, वो ट्वेंटी प्रोडक्ट जो वन रुपीज में है, और और अ, दूसरा प्रोडक्ट है वो एक रुपए का एक ही है, और तीसरा प्रोडक्ट है वो
ये क्या प्रोडक्ट भेज रहे हैं, हम समझ में नहीं पा रहे हैं किसका प्रोडक्ट है, क्या है।
एप्टीट्यूड क्वेश्चन होगा सर।
सर अ, मैं मैं टाइप करके भेज रहा हूँ सर।
हाँ भेज दीजिएगा।
एप्टीट्यूड क्वेश्चन है सर।
क्या पता नहीं, कोई वाणिज्य का क्वेश्चन बोल रहे हैं। वाणिज्य तो हो गया कॉमर्स, ठीक है ना।
वहाँ पे प्रॉफिट लॉस चलता है ना सर कॉमर्स में।
हाँ तो कोई बात नहीं, वह भेज दीजिएगा ना ग्रुप में, उधर देखेंगे कि क्या है कॉमर्स का क्वेश्चन जो है। अभी इधर बेचारे लोग टेंशन में आ जाएँगे, कोई दिक्कत तो ठीक है।
ओके सर, ओके।
अभी विद्रोह है ना, ठीक है, कोई बात। कल दस बजे यही से स्टार्ट करेंगे। दूसरा वाला का बच गया है माइनस वाले का, और तब देखिएगा इसके ऊपर बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन बनेगा, ठीक है ना। चलिए, so this is all from my side in the present lecture. Thank you and all the best. Now we will meet tomorrow at ten o'clock. और पहले हम लोग बेसिक दुरुस्त करेंगे, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। साउंड नहीं आ रही है? अच्छा कोई बात नहीं, कल जो है पता चल जाएगा, कल यहीं से पिकअप। ठीक है,
सर हेलो।
हाँ
सर वो मोमेंट बता दीजिए सर एक बार।
मोमेंट
जेड और जेड कॉन्जुगेट का दिखा दीजिए सर पिक्चर से कैसे बनता है वो।
नहीं नहीं समझे, जेड और जेड कंजुगेट।
हाँ सर, जो जेड और जेड कॉन्जुगेट सर उनका उसका मोमेंट कैसा होता है सर, वो डिपेंडेंट है या इंडिपेंडेंट है, वो कैसे दिखाते हैं सर?
आप बुक पूछ रहे हैं, रुकिए ना एक सेकंड, आप भी भेज दीजिएगा लिख के, जो है हम देख लेंगे उधर डिस्कशन वाले ग्रुप में क्या मूवमेंट पूछ रहे हैं, हम समझेंगे उसके बाद। हाँ बुक तो बताए कि अगर बेसिक के लिए चाहिए तो सोम सीरीज है, ब्राउन एंड चर्चिल वाली बुक है, अभी देखिए जरा इधर से दूर कर दे, सब बता देंगे इधर। और सीएसआईआर ज्यादातर क्वेश्चन इससे भी पिक करता है, कसाना से।
सर
बताए थे शुरू में, सकता लेट से आए होंगे, ठीक है ना? कोई ट्रबल?
सर मेरा कहने का ये, हेलो।
हम्म, बोलिए।
हाँ सर, मैं ये पूछ रहा था sir, Z bar sir Z का कॉन्जुगेट है सर,
हाँ,
और वो सर इंडिपेंडेंट है order pair of X Y के सर।
क्या है इंडिपेंडेंट?
हाँ सर, जेड बार और जेड कौन सर इंडिपेंडेंट है sir order pair X Y और एक्स माइनस वाई के।
ऑर्डर पे इंडिपेंडेंट नहीं समझ रहे हैं, ऑर्डर पे इंडिपेंडेंट क्या कह रहे हैं? हाँ, कृष्णा पब्लिकेशन भी बेसिकली ठीक है, वैसे चलेगा उसमें, लेकिन वही है कि चैप्टर कहीं का कहीं मिक्स कर दिया है।
और ऑर्डर पेयर बोले sir, X Y point order pair बोले सर, वो X Y sir point sir,
order,
pair sir X Y.
हाँ,
हाँ सर, तो जेड और जेड कॉन्जुगेट का जो मोमेंट होता है सर वो कैसे दिखाते हैं सर?
ये मूवमेंट क्या चीज कर रहे हैं? मूवमेंट मतलब मूवमेंट की बात नहीं समझे, कहीं कुछ पिक्चर उक्चर ये सब तो नहीं कर रहे हैं ना? जैसे जेड आपका ऊपर ऐसे गया तो जेड कंजुगेट ऐसे बना, ये, ये वाला चाह रहे हैं।
हाँ सर, ऐसे, हाँ ऐसे वाला ही सर। हाँ सर, इसको मोमेंट नहीं बोलते सर।
हाँ, मूवमेंट वो किस सेंस में? जैसे फिजिक्स विजिक्स वाले तो इसका खूब अच्छा स्टडी करते हैं।
नहीं, कॉम्प्लेक्स पे ही दिखना है सर।
हाँ, कॉम्प्लेक्स में क्या देखना है? जैसे एक स्पैन हो रहा है, अगर वन वन से ये चाह रहे थे और वन माइनस वन चाह रहे थे कुछ,
यस सर, ऐसा ही कुछ दिखाना चाहता सर। वो पिक्टोरियल से कैसे रिप्रेजेंट करेंगे आप दिखा सकते हैं, वो इंडिपेंडेंट है सर।
इंडिपेंडेंट कैसे हो जाएगा? एकदम हर पॉइंट का एकदम फिक्स है वैल्यू, हर पॉइंट का जो कंजुगेट है उसकी वैल्यू बिल्कुल फिक्स्ड है, वो उसके ऊपर डिपेंडेंट है, वो इंडिपेंडेंट कहीं लीनियर वाला कुछ सेंस तो नहीं ना तलाश रहा है।
अगर एक्स को मैं टी फंक्शन ले लूं और वाई को वन बाई टी फंक्शन ले लूं सर,
हाँ
जो ग्राफ आएगा सर वो उल्टा नहीं आएगा सर। उसके हिसाब से मैं पूछ रहा था सर, कुछ अलग सेंस से एक्चुअली।
देखिए, अगर आपका z है r into e to the power iota theta, तो z कंजुगेट वो r into e to the power minus iota theta आएगा। मॉडुलस तो वही रहेगा, केवल जो है थीटा आपका प्लस के जगह माइनस आ गया। सबका फिक्स्ड इमेज, जितना एम्पलीट्यूड ऊपर उतना ही नीचे। तो ये तो जबरदस्त डिपेंडेंसी है। कहीं इन दोनों को तो ये नहीं दिखाना चाह रहे हैं कि ये इसका मल्टीपल नहीं है, वैसी इंडिपेंडेंस तो नहीं चाह रहे हैं, लीनियर का टच यही तो हम पूछ रहे हैं।
कि ये इसका मल्टीपल नहीं है, ये इसका रियल टाइम्स नहीं है, लेकिन ये इसका ई का पावर आयोटा टू थीटा टाइम्स तो है, कॉम्प्लेक्स टाइम्स पक्का है।
सर।
हाँ, तो चाह क्या रहे हैं, यही तो हम समझना चाह रहे थे कि आप चाह क्या रहे हैं। सेंस बदल जाएगा, चीजें बदल जाएगी। ऑब्वियस है ये इसका रियल टाइम्स नहीं है, लेकिन ये इसका कॉम्प्लेक्स टाइम्स जरूर है, क्योंकि z bar into e to the power iota 2 theta that is equal to z, ठीक है ना। हाँ, यहाँ भी अगर ये सेंस रखिएगा कि थीटा वेरी कर रहा है तो कौन सा डिपेंडेंसी और कौन सा मूवमेंट।
सर मैं आपको भेजूँगा सर।
और मेरा एक डिपेंडेंसी का यह है कि किसी के लिए भी फिक्स्ड, तो इसको कहते हैं डिपेंडेंट। हम कुछ दिए, आप उसके ऊपर फिक्स है, जैसे आर्बिट्ररी कांस्टेंट आप भरते थे, तो इस प्लेस पे ये भरिएगा तो यहाँ यही भरना पड़ेगा, तो ये प्लेस उसके ऊपर डिपेंडेंट हो गया। और भरिएगा क्या, तो कंजुगेट भरिए चाहे कुछ भरिए, उस सेंस में चेक करेंगे तो डिपेंडेंसी हो गई, क्योंकि conjugate of any complex number is dependent on the given complex number, वो उसे इंडिपेंडेंट आर्बिट्ररी वैल्यू नहीं लिख सकता।
सर।
बहुत तरह का सेंस होता है, किस सेंस में किस फील्ड पे कैसा काम, ग्राफिकल सेंस है, कौन सा सेंस है, ठीक है ना। और वैसे देखिए रियल फील्ड के ऊपर इंडिपेंडेंट, कॉम्प्लेक्स फील्ड के ऊपर थीटा के ऊपर डिपेंडेंट है जिसे आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो वेरिएबल से मल्टीप्लाई कर दिए तो डिपेंडेंसी नहीं हुई, इंडिपेंडेंट हो गया। तो सेंस क्या चाह रहा है, हम बार बार सेंस की बात कर रहे हैं, समझे हमारा सेंस। अगर वेरिएबल टाइम से गुना कर दिए तो वो इंडिपेंडेंट है, फिक्स टाइम्स हो गया तो डिपेंडेंट है, ठीक है ना।
हाँ सर।
और एक पार्टिकुलर वैल्यू का कंजुगेट उसके ऊपर डिपेंडेंट का मतलब जस्ट उसके ऊपर फिक्स्ड है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, it is dependent on that. काम खत्म। एक्स प्लस आयोटा वाई का एक्स माइनस आयोटा वाई के अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। ओके ठीक है,
ठीक है सर। और सर वो यूजुअल मैट्रिक के बारे में पूछ रहा था सर, वो जो बताए थे सर उसका डिस्टेंस से अगर निकाल दे और मल्टीप्लाई प्लस और एडिशन कर लें तो वो नहीं होगा सर।
किससे?
निकाले थे सर हम सुबह एम्पलीट्यूड सर, उसका यूजुअल डिस्टेंस से कुछ रिलेशन नहीं है सर।
हाँ, किस यूजुअल डिस्टेंस से?
डिस्टेंस लीजिएगा तो साथ में अपने आप पता चल जाएगा हाइट और बेस उसके अनुसार निकाल लीजिए। लेकिन उससे डिस्टेंस से क्या पता चलेगा साइन का? साइन भी तो ज़रूरी है,
सर।
क्योंकि बेस एंड परपेंडिकुलर में भी पॉजिटिव और निगेटिव।
हाँ वो सेंस नहीं पता चलेगा सर वहाँ से।
ठीक है ना?
हाँ सर।
और कुछ?
सर ग्रुप में भेजूं सर जो एक पिक्चर जो ब- बनाया था वहाँ से मैं कुछ पता करना चाह चाह रहा था सर लेकिन पता नहीं कर पाया था।
अच्छा ठीक है, भेज दीजिएगा।
हाँ सर मैं भेज रहा हूँ सर।
ठीक, तो अभी एंड करें?
जी sir.
Okay okay, bye bye, all the best, नमस्कार नमस्कार।
नमस्ते सर।